फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो आज की वीडियो में क्या लेके आई हूँ, pharmacology के ही एमसीक्यूज़ हैं, drug acting on central nervous system and peripheral nervous system है ना, इसके एमसीक्यूज़ हम लोग सॉल्व करेंगे। और देखिए pharmacology को हम टॉपिक वाइज पूरा अच्छे से इनके एमसीक्यूज़ हम सॉल्व कर रहे हैं ना। तो आज का हमारा टॉपिक है सेंट्रल नर्वस सिस्टम वाले ड्रग्स के क्वेश्चंस हैं। ओके, तो जितने भी अपकमिंग गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्जाम्स हैं, स्टेट है सेंट्रल लेवल के जितने भी फार्मासिस्ट के एग्जाम है, तो क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले आप लोगों के लिए। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का video.
Psychotic medications are primarily used in the treatment of which psychiatric disorder. देखिए एसएसबी में रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहे हैं, एंटीसाइकोटिक जो मेडिकेशंस होती हैं, है ना, तो मतलब साइकोसिस के लिए यूज की जाती है ना, इनको एंटीसाइकोटिक ड्रग्स को न्यूरोलेप्टिक्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूरोलेप्टिक्स भी बोलते हैं, है ना। तो किसके लिए यूज करते हैं इनको? साइकोसिस के लिए यूज की जाती है। कह रहे हैं primarily use the treatment of which psychiatric, कौन से साइकेट्रिक डिसऑर्डर के लिए यूज करोगे? देखिए आपको साइजोफ्रेनिया दिया है, मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर, तो डिप्रेशन होगा तो एंटी डिप्रेसेंट्स यूज करेंगे हम लोग, है ना, तो ये हट जाएगा। पोस्ट ट्रोमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। देखिए एंटीसाइकोटिक है तो ये साइकोसिस में यूज होंगे, साइकोसिस लाइक आपका साइजोफ्रेनिया हो गया, है ना, तो आपकी साइकेट्रिक डिसऑर्डर इसमें कौन सा दिया हुआ है? साइजोफ्रेनिया दिया हुआ, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, एसएसबी में रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन है ये आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी एसएसबी का ही है। Selective serotonin reuptake inhibitors are commonly used in the treatment of. तो एसएसआरआईज जो होते हैं ना, फ्लॉक्सिटीन, फ्लॉक्सामिन, इसमें देखिए एसएसआई अभी हम सारा क्लासिफिकेशन आगे देखने वाले हैं। फ्लॉक्सिटीन आता है, फ्लॉक्सामिन आता है। Okay, fluoxetine, fluvoxamine, sertraline, sertraline, citalopram, escitalopram, escitalopram, escitalopram और एक क्या होता है, परोक्सिटीन होता है। ओके, तो ये आपके एसएसआरआईज में आते हैं कि अब अब क्वेश्चन क्या है पहले देखिए, कॉमनली यूज ना ट्रीटमेंट होता है, तो एसएसआरआईज किसके लिए यूज करते हैं, तो कौन से ड्रग के क्लासिफिकेशन में हमारे एसएसआरआईज आते हैं। जब हम डिप्रेशन के एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग पढ़ते हैं ना, तो उसमें हमारी एक कैटेगरी आती है, जैसे ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स पढ़े जाते हैं उसमें, तो उसमें आपके एसएसआरआईज आते हैं, मतलब कि selective serotonin reuptake inhibitor, serotonin का जो रीअपटेक होता है ना उसको इनिबिट करा देते हैं ये ये ड्रग्स जो होती है। ओके, तो हमें किसके लिए यूज करेंगे इसको? Schizophrenia, bipolar disorder, generalise anxiety disorder या मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर। डिप्रेशन में यूज करेंगे तो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ये एसएसबी में पूछा हुआ है। Next, which CNS drug is commonly prescribe for its anxiolytic effect without risk of sedation and addiction commonly associated with benzodiazepine. कह रहे कौन सी सीएनएस ड्रग है जिसको कॉमनली प्रिस्क्राइब किया जाता है फॉर इट्स एंजियोलिटिक इफेक्ट होता है इसका। कह रहे विदाउट द रिस्क ऑफ जो बेंजोडाइजेपिन्स होते हैं ना आपके, वो जो सेडेशन और एडिक्शन कोज कराते हैं, लेकिन ये ड्रग जो है इसका ये इफेक्ट नहीं होता, ये नहीं कराएगी। तो कौन सी ड्रग है? देखिए बस्पिरोन, हेलोपेरिडोल है, डायजेपाम है या एमिट्रिप्टाइलिन है। ओके, तो हेलोपेरिडोल तो आपका जो है एंटीसाइकोटिक में चला गया, डायजेपाम तो बेंजोडायजेपिन है, तो बेंजोडायजेपिन तो इसमें आएगा नहीं है ना। तो आपका एमिट्रिप्टाइलिन है, ये आपकी एंटी डिप्रेसेंट्स में आती है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बस्पिरोन हो जाएगा। पढ़ते हो ना बस्पिरोन, जीपिरोन, स्पापिरोन, है ना। तो आपका ये जो है आपका बस्पिरोन हो जाएगा ऑप्शन ए। तो ये भी रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन एसएसबी का ही है ये भी। Next question, antiviral drug also used in treatment of Parkinsonia parkinsonism. देखिए पार्किंसंस की जो ड्रग है उसके ऊपर क्वेश्चन है, तो कह रहे हैं ऐसी कौन सी एंटीवायरल ड्रग है जिसको पार्किंसंस के ट्रीटमेंट में भी यूज करते हैं? Levodopa, amantadine, selegiline, carbidopa. Levodopa तो आपका क्या होता है? डोपामिन का प्रिकर्सर होता है। क्या होता है? डोपामिन प्रिकर्सर इज लीवोडोपा। तो एमेंटाडिन जो होता है ये एंटीवायरल भी होता है और पार्किंसन में भी यूज करते हैं। तो ये डोपामिन फैसिलिटेटर होता है। क्या होता है एमेंटाडिन? डोपामिन को फैसिलिटेट करता है, डोपामिन फैसिलिटेटर होता है amantadine, facilitator. Selegiline is MAO B inhibitor. क्या होता है? MAO B inhibitor. Carbidopa ये पेरिफेरल कार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है। तो ये सारा क्लासिफिकेशन अभी मैंने आगे लिखा हुआ है, मैं आपको सारा दिखा दूंगी। तो पहले अभी आ, आ, आपको इसका आंसर देख लीजिए, ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, एमेंटाडीन जो है पार्किंसंस में एंटी पार्किंसोनिज्म ड्रग में आती है और ये एंटीवायरल भी होती है। ऑप्शन क्लियर है, ऑप्शन बी। अभी क्लासिफिकेशन देखिए, देखिए देखिए पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि पार्किंसंस डिजीज में होता क्या है। पार्किंसंस की ड्रग पढ़ रहे हैं, हमें ये पता होना चाहिए हमारे पार्किंसन डिजीज में होता क्या है। देखिए ब्रेन में ना बेसल गैंग्लिया होती है, तो उसमें क्या होता है, देखिए एक तो आपके डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स होते हैं, एक कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स होते हैं। तो कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स तो एसिटाइलकोलिन बनाएंगे, डोपामिनर्जिक न्यूरॉन डोपामिन बनाते हैं। तो दोनों के बीच में ना बैलेंस होता है। जैसे कि हंड्रेड डोपामिन है तो हंड्रेड ही एसिटाइलकोलिन होंगे, दोनों के बीच में बैलेंस होता है। लेकिन पार्किंसन में क्या होता है, ये जो डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स डीजनरेट हो जाते हैं, डोपामिन नहीं बनेगा, अभी डोपामिन कम हो जाएगा, एसिटाइलकोलिन तो उतना का उतना है। देखिए इसमें एसिटाइलकोलिन कम नहीं होता, एसिटाइलकोलिन तो वही का वही है, लेकिन डोपामिन कम हो गया। अब क्या हो गया, इम्बैलेंस हो गया। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया हंड्रेड ये हंड्रेड ये, तो एसिटाइलकोलिन तो उतना का उतना हंड्रेड का हंड्रेड है, लेकिन डोपामिन कम हो गया तो मान लीजिए फिफ्टी हो गया, है ना। तो दोनों के बीच में इम्बैलेंस हो गया। अभी क्या करेंगे, डोपामिन को बढ़ाएंगे, है ना। अब क्या करेंगे, ऐसी ड्रग देंगे जो डोपामिन, मतलब कि डोपामिन को बाहर से दे दो, मतलब कि देखिए डोपामिन तो दे नहीं सकते वैसे, मैं अभी आपको आगे बताऊंगी। तो हमें क्या करना है, डोपामिन का लेवल बढ़ाना है, फिफ्टी से हंड्रेड लेके आना है, ठीक है। एक तो आप ये कर सकते हो, एक आप ये करो, इस हंड्रेड को फिफ्टी कर दो, एसिटाइलकोलिन को कम कर दो, है ना। तो दो टाइप की ड्रग इसमें यूज की जाती है, एक तो डोपामिन को बढ़ाएंगे, एक आपके एंटी यूज किए जाते हैं जो एसिटाइलकोलिन को कम कर देते हैं, ठीक है। तो पार्किंसंस की जब आप ड्रग पढ़ेंगे तो इसमें एक तो आती है drug affecting brain, brain dopaminergic system, एक होती है drug affecting brain cholinergic system, जिसमें, जिसमें आपके सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक और एंटीहिस्टामिनिक्स आते हैं। तो ये दो टाइप की ड्रग आपकी इसमें दी जाती है, तो ये आपको क्लियर हो गया, ठीक है। तो अभी जो है अब जैसे, अ, डोपामिन कम है तो अब आप कहोगे कि मैम डोपामिन को दे दो, एज इट इज डोपामिन दे दो, डोपामिन तो चाहिए, लेकिन डोपामिन के साथ में एक प्रॉब्लम होती है, क्या डोपामिन जो होता है triple B blood brain barrier को क्रॉस नहीं कर पाता। डोपामिन को आप दे दोगे, ओरली दे दो, आईवी दे दो, किसी भी तरीके से दे दोगे, फिर बाद में ब्लड में जाएगा, उसके बाद जो है वो ट्रिपल बी को तो क्रॉस ही नहीं कर पाता, तो ब्रेन में कैसे जाएगा? हमें तो डोपामिन का लेवल ब्रेन में चाहिए ना, सी एन एस में तो आपका जो है ये ट्रिपल बी को क्रॉस ही नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो डोपामिन को एज इट इज नहीं दे सकते, इसीलिए डोपामिन का प्रिकर्सर देते हैं। डोपामिन प्रिकर्सर में आपका लीवोडोपा आता है। अब देखिए डोपामिन प्रिकर्सर दे दिया, लीवोडोपा सही है, डोपामिन में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन अब इसके साथ में प्रॉब्लम क्या है, ये जो है ब्रेन में एंटर करने से पहले ही लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन हो जाता है, डिकार्बोक्सिलेशन होकर डोपामिन बन जाएगा। वही अभी तो इसने ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस भी नहीं करा, उससे पहले ही डोपामिन बन गया। अभी डोपामिन भी कुछ काम करने, क्योंकि ये तो ट्रिपल बी को क्रॉस कर ही नहीं पाएगा। अब क्या करना है, अब लीवोडोपा के साथ में क्या देते हैं, डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर देते हैं, डीकार्बोक्सिलेज इनिबिटर देते हैं, ताकि इसका पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन। अब आप कहोगे कि मैम डीकार्बोक्सिलेज इनिबिटर दे दिया तो ये तो आपका ब्रेन में जाने के बाद भी डिकार्बोक्सिलेशन नहीं होगा, लेकिन आपको तो डोपामिन चाहिए ना। लेकिन अभी जो हमारा डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर है ना, ये पेरिफेरल है, नाम ध्यान से पढ़ना है हमेशा, ये पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर देंगे जो पेरिफेरी में ही काम करेगा, पेरिफेरी में ही लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन नहीं होने देगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा लीवोडोपा ट्रिपल बी को क्रॉस करके ब्रेन में चला जाएगा और वहां पर जाकर इसका डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा और डोपामिन बन जाएगा। और अपने को यही तो चाहिए था। तो ये सारा होता आपका पार्किंसन, जो एंटी पार्किंसंस ड्रग के बारे में थोड़ा सा मैंने आपको बताया, आई होप आपको समझ आया होगा। ओके, तो क्या करना है, ड्रग देंगे या तो डोपामिन को बढ़ाएंगे या एसिटाइलकोलिन को कम कराएंगे, दो टाइप की ड्रग यूज करी जाती है। अब देखिए drug affecting brain dopaminergic system, dopaminergic system को जो अफेक्ट करेंगे, जैसे डोपामिन का प्रिकर्सर होता है लीवोडोपा देते हैं, ठीक है। तो लीवोडोपा दिया जाता है, लीवोडोपा क्या डोपामिन प्रिकर्सर होता है लीवोडोपा। फिर आपका मतलब कि लीवोडोपा क्या है, डोपामिन का प्रो ड्रग है। ओके, फिर कह रहे पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर में आपका कार्बिडोपा और बेंसिराजाइड आता है। तो मैंने आपको बता दिया कि लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन ना हो पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को प्रिवेंट करने के लिए लीवोडोपा के साथ में कार्बिडोपा या बेंसिराजाइड देंगे, दोनों में से एक देंगे, दोनों नहीं देंगे, एक ही ड्रग देंगे। ओके, लीवोडोपा प्लस कार्बिडोपा का कॉम्बिनेशन भी कोकैरलडोपा के नाम से आता है ना, तो ठीक है, ये पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर हो गया कार्बिडोपा एंड बेंसिराजाइड। एक डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट आते हैं ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिरोनल, प्रामिपेक्सोल आते हैं। माओ बी इनहिबिटर में आपका सिलिजिलिन आता है, कॉम्ट इनहिबिटर टोलकैपोन और एंटाकैपोन आते हैं, डोपामिन फैसिलिटेटर इज अमेंटाडिन। तो ये सारे डोपामिनर्जिक सिस्टम को अफेक्ट कर रही है। फिर एक होती है drug affecting brain cholinergic system, तो मैंने आपको अभी बताया कि डोपामिन और एसिटाइलकोलिन के बीच में इम्बैलेंस हो जाता है, तो या तो डोपामिन बढ़ा दो या एसिटाइलकोलिन कम कर दो, है ना। आ, तो क्या करेंगे, एंटीकोलिनर्जिक्स देंगे जो एसिटाइलकोलिन के लेवल को कम कराएंगे। सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स यूज किए जाते हैं, ट्राईहेक्सीफेनिडाइल बेंजहेक्सोल जिसे बोलते हैं, ट्राईहेक्सीफेनिडाइल क्या सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक है ये, प्रोसाइक्लिडिन बाइपेरिडन है, और एंटीहिस्टामिनिक में ऑर्फिनाड्रिन प्रोमिथाजिन आता है। तो ये मेरे हिसाब से पार्किंसंस डिजीज का की ड्रग्स का क्लासिफिकेशन आप, आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट है monitoring plasma drug concentration is useful while using. तो इनमें से कौन सी ड्रग को यूज करेंगे तो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन को मॉनिटर करना होता है। एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग दिया है, लीवोडोपा दिया है, लिथियम दिया है आपको, माओ इनहिबिटर। तो लिथियम कार्बोनेट के केस में ये देखने को मिलता है कि आपको जो है प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन को मॉनिटर करना होता है लिथियम के लिए। तो आंसर हो गया option C lithium carbonate. Next parkinsonism is a common neurological movement disorder. ठीक है, पार्किंसंस में हमने देखा ये क्या है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, क्योंकि ब्रेन में जो आपके डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स का डिजनरेशन हो रहा है इसमें, है ना, बेसल गैंग्लिया में। तो कह रहे कि neurological movement disorder both levodopa and carbidopa are use. हाँ बिल्कुल सही है, लीवोडोपा यूज करते हैं क्योंकि ये डोपामिन का प्रिकर्सर होता है, कार्बिडोपा यूज करते हैं क्योंकि ये जो है पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को प्रिवेंट करेगा, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। कह रहे कार्बिडोपा इज यूज बिकॉज, तो मैंने अभी तो आपको बताया कार्बिडोपा क्यों यूज कर रहे हो, कि पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन ना हो, peripheral decarboxylase inhibitor is carbidopa. अब आप मेरे हिसाब से आंसर फाइंड आउट कर लोगे। देखिए it inhibit MAO A MAO B, तो इसका काम है ही नहीं। It cross blood brain barrier, तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता ही नहीं है कार्बिडोपा, तो पेरिफेरी पेरिफेरी में ही अपना एक्शन दिखाते हैं ना, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर है, तो in it inhibit L aromatic amino acid decarboxylase, तो ऑप्शन जो है आपका ए राइट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत से एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि भाई लीवोडोपा और कार्बिडोपा की क्या कहानी है, कार्बिडोपा को क्यों देते हैं लीवोडोपा के साथ में। ओके, तो मेरे हिसाब से आप लोगों को तो ये क्लियर है, ऑप्शन ए क्लियर हो गया। नेक्स्ट है which of the following anti seizure drug is also effective in treating trigeminal neuralgia में कौन सी एंटी सीजर ड्रग दोगे?
प्राइम प्रीमिडोन है, टोपिरामेट है, कार्बामाजिपिन है, लैमोट्रिगिन। तो ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के लिए आपकी ड्रग आती है कार्बामाजिपिन आती है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next a new anti convulsant drug with structural analogue of GABA. Anti convulsant drug मतलब कि एंटी एपिलेप्टिक ड्रग जो सीजर्स में दी जाती है ना, एपिलेप्सी मतलब सीजर्स है ना, तो वो एंटी कन्वल्सेंट ड्रग जो है structural analogue of GABA, phenytoin है, प्रीमिडोन है, गाबापेंटिन नन। तो gabapentin is structure analogue of GABA is gabapentin, okay, option C. देखिए एपिलेप्सी वाले ड्रग का क्लासिफिकेशन भी लिखा हुआ है एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का, ओके, एंटी कन्वल्सेंट भी बोल दीजिए, ओके, कंफ्यूज नहीं होना। तो इसमें बार्बिचुरेट्स में फिनोबार्बिटोन आता है, फिनोबार्बिटोन देखिए एपिलेप्सी में यूज किया जाता है, ओके। फिर डीऑक्सी बार्बिचुरेट होते हैं, डीऑक्सी बार्बिचुरेट से ये प्रीमिडोन आता है इसमें। फिर हाइडेंटोइन में phenytoin is very important drug, phenytoin और fosphenytoin, phenytoin is hydantoin derivative, five five diphenyl hydantoin is phenytoin, okay. Iminostilbenes में कार्बामाजिपिन आता है, ऑक्सकार्बाजिपिन आता है, सक्सिनिमाइड में आता है ethosuximide. Aliphatic carboxylic acid derivative is valproic acid, sodium valproate and divalproex. Benzodiazepines भी एपिलेप्सी में यूज किए जाते हैं, clonazepam, diazepam, lorazepam, clobazam. Phenyl triazine में आपका लेमोट्रिगिन आता है, cyclic GABA analogue is gabapentin, okay. और न्यूअर ड्रग्स में आपकी विगाबेट्रिन, टियागेबिन, टोपिरामेट, जोनिसामाइड, लेवेटिरासिटाम। तो ये आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का थोड़ा सा क्लासिफिकेशन है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साइक्लोप्रोपेन क्या है? साइक्लोप्रोपेन क्या है? लोकल एनेस्थेटिक है, जनरल एनेस्थेटिक, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक। तो ये जनरल एनेस्थेटिक्स में आपका साइक्लोप्रोपेन आता है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, patient who have receive MAO inhibitors may experience severe hypertensive crisis if they ingest. कह रहे पेशेंट्स जिन्होंने माओ इनहिबिटर्स लिया है, है ना, रिसीव किया है, may experience severe hypertensive crisis if they ingest, they ingest. देखिए आपके जो चीज़, बियर जो होते हैं ना, ये क्या टायरामिन कंटेनिंग फूड होते हैं, ओके, टायरामिन प्रेजेंट होता है इसमें। तो देखिए अगर किसी पेशेंट्स को माओ इनहिबिटर दे रहे हैं ना, तो उन्होंने अगर ये फूड लिया तो उनको क्या हो जाएगा, सीवियर हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो जाता है, और इसको क्या कहा जाता है, चीज़ रिएक्शन कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको, चीज़ रिएक्शन के नाम से भी इसे जाना जाता है, ओके। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीनों ही है आपके, चीज़, बियर और फिश, इन तीनों में टायरामिन प्रेजेंट होता है। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, ओके। देखिए नॉर्मली जो है हम लोग जैसे चीज़ ले खा रहे हैं ना, तो हमारा जो माओ एंजाइम है इसमें जो टायरामिन प्रेजेंट है उसको डिग्रेड कर देगा, लेकिन अगर माओ इनिबिटर ले रहे हैं ना तो प्रॉब्लम हो जाती है, तो हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो सकता है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, indicator local anaesthetic agent which has short duration of action. ऐसा लोकल एनेस्थेटिक एजेंट जिसका क्या है, शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है, lidocaine, procaine, bupivacaine, ropivacaine, okay. Option देख लीजिए आपने, तो ये प्रोकेन होता है, ओके, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा।
देखिए लोकल एनेस्थेटिक्स का देखिए थोड़ा सा क्लासिफिकेशन देख लीजिए। इसमें एक तो आपके शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन वाले होते हैं जिसमें आपका प्रोकेन, क्लोरोप्रोकेन आ जाएगा। इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन में लिडोकेन, प्राइलोकेन आ जाएगा। लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है किसका, टेट्राकेन, बुपिवाकेन, रोपिवाकेन, डाइब्यूकेन, जिसमें सिंकोकेन भी बोलते हैं डाइब्यूकेन को, ठीक है। और एक आपके लोकल एनेस्थेटिक होते हैं एस्टर लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक होते हैं और एक अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक, ठीक है। मतलब कि एस्टर लिंकेज है या फिर अमाइड लिंकेज है, इसके बेसिस पे भी इनको क्लासीफाई किया गया है। इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ओके। तो एस्टर लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक्स में आपके कोकेन आता है, प्रोकेन आता है, क्लोरोप्रोकेन, टेट्राकेन, बेंजोकेन आता है। और अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक में आपका लिडोकेन, ब्यूपिवाकेन, डाइब्यूकेन, प्राइलोकेन, रोपिवाकेन। तो इसको इस टाइप से भी याद रखते हैं कि भाई एक आई है जिसमें वो एस्टर लिंक्ड में आते हैं और दो आई वाले आपके अमाइड लिंक्ड लोकल एनेस्थेटिक्स में आते हैं, ओके। तो याद रहेगा आपको कि एस्टर लिंक में ये हो गया और अमाइड लिंक में ये ये नाम हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which is not a synthetic local anaesthetic, okay. तो सिंथेटिक लोकल एनेस्थेटिक कौन सा नहीं है? आपको सिंकोकेन दिया है, लिग्नोकेन दिया है, कोकेन, बेंजोकेन। तो सिंथेटिक में आपका कोकेन नहीं आता, ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next centrally acting muscle relaxant आपने बताना है, बैक्लोफन है, क्लोरमीजानोन है, डायजेपाम। देखिए तीनों ही सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स दे रखे हैं, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following is GABA A receptor agonist. GABA A receptor agonist बताना है। मसिमोल है, गाबाजिन, फ्लूमाजिनिल। फ्लूमाजिनिल बेंजोडायजेपिन एंटागनिस्ट होता है, फ्लूमाजिनिल क्या है, बेंजोडायजेपिन का एंटागनिस्ट होता है। तो आंसर इज ऑप्शन जो है फर्स्ट वाला हो जाएगा, ऑप्शन पी मसिमोल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है two halo aryl group present in haloperidol. देखिए अब ये क्वेश्चन कर्नाटका का पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब थोड़ा सा ना आपको हेलोपेरिडोल जो आपका ब्यूटारोफिनोन डेरिवेटिव होता है एंटीसाइकोटिक ड्रग में पढ़ते हो, इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर पता होना चाहिए कि जिसमें दो हेलो अराइल ग्रुप प्रेजेंट है वो कौन से पोजिशन पे है। तो इसमें दे रखा पैराफ्लोरोफिनाइल, मेटाक्लोरोफिनाइल, पैराफ्लोरो या मतलब कि पैराफ्लोरो, दोनों पैरा पे है, क्लोरोफ्लोरो, मेटाफ्लोरो, पैराक्लोरो, ब्रोमो नहीं होता, ब्रोमो तो होता ही नहीं है। देखिए क्लोरीन फ्लोरीन दोनों पैरा पोजीशन पे ही होते हैं इसमें, ओके। पैरा क्लोरोफिनाइल होता है और पैरा क्लोरो क्लोरोफिनाइल और फ्लोरोफिनाइल दोनों पैरा पे ही है, ओके। तो एक बार मैं आपको स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ। ये आपका हेलोपेरिडोल का स्ट्रक्चर है। तो इसमें दो हेलो एराइल ग्रुप जो है ना आपके फ्लोरीन और क्लोरीन, ये दोनों देखिए ये बेंजीन रिंग के पैरा पोजिशन पे है दोनों, बस यही क्वेश्चन पूछा हुआ है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है synthetic opioid drug for severe pain, ibuprofen है, एनाल्जिन, ब्यूप्रेनॉर्फिन, डिक्लोफिनेक। तो synthetic opioid drug, opioid drug. अब देखिए आपका आइब्यू आइब्यूप्रोफेन ओपियोइड है, बिल्कुल नहीं है, डिक्लोफिनेक है, बिल्कुल नहीं है, एनाल्जिन भी नहीं है। तो देखिए ऑप्शन आपका ब्यूप्रेनॉर्फिन ही बच गया है ना, ऑप्शन सी ही बच गया।
नेक्स्ट है which one of the following is inhalational anaesthetic. अब जनरल एनेस्थेटिक्स जो है, जनरल एनेस्थेटिक्स क्लासिफिकेशन में आप लोग पढ़ते हो इंट्रावीनस एनेस्थेटिक होते हैं और इनहेलेशनल एनेस्थेटिक होते हैं। तो इनहेलेशनल में कौन सा आता है? कीटामिन, हेलोथेन, प्रोपोफोल, थायोपेंटन। तो इनहेलेशनल में आपका क्या आ जाएगा? हेलोथेन आ जाएगा, है ना। बाकी के सारे ये इंट्रावीनस में दिए हुए हैं, हेलोथेन हो गया। जैसे which of the following is not inhalational anaesthetic में नहीं आता, मतलब कि इंट्रावीनस का दे रखा होगा। Halothane, chloroform, diethyl ether, thiopental sodium, thiopental sodium is intravenous, है ना। तो आपका ऑप्शन डी राइट हो गया। तो एक बार क्लासिफिकेशन देख लीजिए जनरल एनेस्थेटिक्स का। एक तो इनहेलेशनल होते हैं जिसमें गैसेस में नाइट्रस ऑक्साइड आएगा, वोलेटाइल लिक्विड में ether, halothane, enflurane, isoflurane, desflurane, sevoflurane. Intravenous में इंड्यूसिंग एजेंट्स में thiopental sodium, methohexitone, propofol, etomidate. Okay, तो ये जो है ये थायोपेंटोन और मिथोहेक्सिटोन है ना, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है स्लोअर एक्टिंग ड्रग्स में बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम, लोराजेपाम, मिडाजोलाम आता है। डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया के लिए कीटामिन यूज होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कीटामिन के ऊपर। ओपियोइड एनाल्जेसिया के लिए फेंटेनाइल आ जाता है। नेक्स्ट है drug use in treatment of parkinsonism में कौन सी ड्रग यूज करी जाती है? कार्बिमाजोल तो एंटी थायराइड ड्रग है, इसका यहाँ पे क्या काम। कार्बिडोपा तो बिल्कुल सही है, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है। कार्बाकोल या carbamazepine, answer is option B आपका यूज होगा कार्बिडोपा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है all are dopaminergic agonist use in parkinsonism except. Dopaminergic agonist में ब्रोमोक्रिप्टिन देखा, रोपिनिरोल देखा, प्रामिपिक्सोल देखा, but selegiline is MAO B inhibitor में सिलिजिलिन आता है, ऑप्शन डी राइट हो गया। Next centrally acting muscle relaxant आप लोगों ने बताना है। Halothane, succinylcholine, D tubocurarine, mephenesin. Centrally acting muscle relaxant is mephenesin, option आपका डी राइट हो जाएगा। सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स देख लीजिए, मिफेनेसिन कंजीनर्स में मिफेनेसिन आता है, कैलिसोप्रोडोल, क्लोरजोक्साजोन, क्लोरमीजानोन, मिथोकार्बामोल। बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम एंड अदर्स आता है, GABA derivatives, baclofen, central alpha two agonist is tizanidine. जैसे which drug induce parkinsonism induce कराती हैं। देखिए आपके एंटीसाइकोटिक ड्रग जो होती है ना, साइकोसिस में यूज करते हैं। साइकोसिस में देखिए डोपामिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, तो आपको डोपामिन कम कराना होता है। अब आप डोपामिन कम करा दोगे तो क्या हो जाएगा, आपकी पार्किंसंस डिजीज इंड्यूस हो जाएगी। तो यही बताना है कौन सी ड्रग इंड्यूस करेगी, तो आपके जो साइकोसिस में यूज करते हैं एंटीसाइकोटिक ड्रग इंड्यूस करेगी। कौन सी एंटीसाइकोटिक ड्रग दे रखी है देख लो, एस्प्रिन तो नहीं होता, हेलोपेरिडोल आपका एंटीसाइकोटिक में आता है, थैलिडोमाइड है, मिथोट्रिक्सेट भी नहीं होगा, ऑप्शन बी हेलोपेरिडोल हो जाएगा जो ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव होता है। नेक्स्ट है प्रीमिडोन क्या है, एंटीटसिव है, हाइपर एंटी हाइपरटेंसिव है, एंटीबायोटिक, एंटी कन्वल्सेंट, बिल्कुल सिंपल है, एंटी कन्वल्सेंट में आ जाएगा, है ना।
डीऑक्सीबार्बिट्यूरेट्स में आया था हमारा। नेक्स्ट है ट्राईहेक्सीफेनिडाइल इज यूजिंग, किसमें यूज करी थी आपने? अभी देखे ना सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स आप लोगों ने पढ़े थे, है ना, तो किसमें यूज करे थे? पार्किंसोनिज्म, मैनिया, एपिलेप्सी, डायरिया, तो पार्किंसंस में यूज किए जाते हैं ना। हम लो-, हम लोगों ने एसिटाइलकोलिन का लेवल कम करना होता है, सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स देते हैं। जैसे carbidopa is useful in the treatment of Parkinson's disease because, carbidopa को क्यों यूज करते तो मैंने अभी आपको बताया था पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है, लीवोडोपा का पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को प्रिवेंट करेगा। तो देखिए ऑप्शंस क्या कह रहा है, it is a precursor of levodopa, तो कह रहे हैं कार्बिडोपा क्या है, लीवोडोपा का प्रिकर्सर तो नहीं होता। Prevent the breakdown of dopamine, promote the increase concentration of levodopa in the nigrostriatum, can readily penetrate भी नहीं करता, तो ये इंक्रीज करेगा concentration of levodopa in the nigrostriatum. ये ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, है ना। जैसे ड्रग यूजेस एंटी कन्वल्सेंट कौन सा है, ये प्रीमिडोन ही मेरे हिसाब से दिख रहा है ऑप्शंस के अकॉर्डिंग, है ना। डीऑक्सी बार्बिट्यूरेट्स में हमने देखा था प्रीमिडोन। नेक्स्ट है preferred treatment of status epilepticus is IV administration of, तो आईवी एडमिनिस्ट्रेशन किसका देते हैं स्टेटस एपिलेप्टिकस में? डायज़ेपाम का देंगे, देख लीजिए ऑप्शन सी हो जाएगा, डायज़ेपाम दिया जाता है। नेक्स्ट है correct statement concerning mechanism of drug, mechanism of drug use in treatment of Parkinson's की जो ड्रग है ना, तो उसका मैकेनिज्म दे रखा कौन सा सही है। देखिए लीवोडोपा क्या करता है, एनहेंस सिंथेसिस ऑफ डोपामिन की सिंथेसिस को बढ़ाएगा लीवोडोपा। कह रहे ब्रोमोक्रिप्टिन एगोनिस्ट होता है डोपामिनर्जिक रिसेप्टर का जो है एगोनिस्ट है ब्रोमो, सही है, ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिरोन, प्रामिपेक्सोल डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट है, सही है। फिर कह रहा है amantadine act by stimulating the release of dopamine from storage site, ये भी सही है, एमेंटाडीन भी सही दे रखा है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा primary mechanism of action of local anaesthetic. Local anaesthetic का प्राइमरी मैकेनिज्म बताना है, blockage of potassium channel, calcium sodium channel या न्यूरोट्रांसमीटर एक्शन। किसको ब्लॉक करते हैं? Primary mechanism of action of local anaesthetic is blockage of sodium channel को ब्लॉक कराते हैं, ये ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है मैं which consideration is not true for phenytoin. Phenytoin आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है, एपिलेप्सी में यूज करते हैं, हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है फेनिटोइन, है ना, फाइव फाइव डाइफिनाइल हाइडेंटोइन होता है फेनिटोइन। कह रहे कौन सी बात गलत है, नो ट्रू लिखा हुआ है। देखिए इट इनहिबिट कैल्शियम चैनल, तो ये पहला ही गलत हो गया, कैल्शियम चैनल को तो इनहिबिट करती ही नहीं है ना, ऑप्शन आपका यही राइट हो जाएगा। बाकी structurally related to barbiturates, effective against partial seizure, effective against generalised seizure, ठीक है, तो आपका जो है नोट ट्रू में option A आ जाएगा।
What is the primary mechanism of action of SSRI? SSRI की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, अभी एक एग्जाम में इसकी फुल फॉर्म पूछी हुई थी, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर। तो ये आप जब एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग की क्लासिफिकेशन पढ़ते हो ना, डिप्रेशन वाले ड्रग जो होते हैं एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग की क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ते हैं, उसमें हमारे एस एस आर आईज आते हैं। ओके,
कह रहे कि कह रहे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आप लोगों से पूछा है। देखिए मैंने आपको आ, हर बार एक ही बात बताई है कि आपको ना pharmacology का क्लासिफिकेशन अगर याद हो गया ना तो बहुत सी ड्रग के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यूजेस आपको ऐसे ही याद हो जाने हैं। अभी अगर आपको आ, जो है एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग का क्लासिफिकेशन अगर याद है तो आप बहुत ही ईजिली इस क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे। और इसमें पूछा है primary mechanism of action of S S R I in the treatment of depression. Depression के ट्रीटमेंट में एस एस आर आई का मैकेनिज्म पूछा है। अब आपने क्लासिफिकेशन पढ़ा हुआ है तो आपको पता है एसएसआरआई मतलब सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, तो इसी में तो इसका मैकेनिज्म छुपा है, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, मतलब कि सीरोटोनिन के रीअपटेक को इनहिबिट करा रहे हैं, यही तो मैकेनिज्म है, है ना। तो देखिए कितना इजीली आपने आंसर कर दिया क्योंकि आपको मैकेनिज्म जो है pharmacology का क्लासिफिकेशन याद था। अभी देखिए ऑप्शंस में एनहांसिंग गाबार्जिक ट्रांसमिशन दिया, increasing the breakdown of monoamines दिया है, ब्लॉकिंग डोपामिन रिसेप्टर या blocking the reuptake of serotonin in the brain, है ना। सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स होते हैं, नाम में ही मैकेनिज्म छुपा है। समझ आ गया? ऑप्शन डी क्लियर है मेरे हिसाब से आप लोगों को। और देखिए एसएसबी में रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है which of the following drug is used to antagonize the effect of narcotic addiction। देखिए नारकोटिक जो है जैसे आपके ओपियोइड्स वगैरह होते हैं तो इनके इफेक्ट को एंटागनाइज करने के लिए हमारे ओपियोइड एंटागनिस्ट आप लोग पढ़ते हो, है ना। ओपियोइड एंटागनिस्ट की बात हो रही है जिसमें आपका नेलोक्सोन, नल्ट्रिक्सोन, नालमेफिन जो प्योर ओपियोइड एंटागनिस्ट आते हैं। तो देखिए ऑप्शन फिनोबार्बिटोन दिया है जो बार्बिचुरेट होता है, आपका क्लोनाजिपाम दिया है, नाल्ट्रिक्सोन या एम्फेटामिन, तो हमारा नाल्ट्रिक्सोन हो जाएगा। ओके, प्योर ओपियोइड एंटागनिस्ट होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is called Antabuse किसे कहेंगे? डायज़ेपाम, तो डायज़ेपाम को मेरे हिसाब से वैलियम बोलते हैं ना। डाइसाइक्लोमिन है, डाइसल्फिराम है, डिजिटालिस। देखिए डाइसल्फिराम को ही एंटाब्यूज भी बोलते हैं। तो इस टाइप से ना आपको थोड़े से ये ब्रांड नेम भी पता होने चाहिए क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये ना अभी ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, एम्स के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is an example of hallucinogens में क्या आएगा? कोकेन दिया, lysergic acid diethylamide, L A D जो होता है lysergic acid diethylamide, morphine या टोबैको। तो आपका हालुसिनोजेंस में ऑप्शन बी आ जाएगा, lysergic acid diethylamide. Next extra pyramidal reactions occur due to. देखिए जब हम लोग जो हमारे एंटीसाइकोटिक ड्रग्स पढ़ते हैं, न्यूरोलेप्टिक्स भी जिन्हें बोलते हैं, एंटीसाइकोटिक जो ड्रग्स होती है ना, जिन्हें और क्या कहा जाता है, न्यूरोलेप्टिक्स। ओके, न्यूरोलेप्टिक्स भी बोलते हैं। तो ये जो ड्रग्स होती है ना, ये तो एक्स्ट्रा पिरामिडल रिएक्शंस इनके साथ में देखने को मिलती हैं। ओके।
जो आपके टिपिकल जो एंटीसाइकोटिक्स होते हैं, बाद में जो न्यूअर जो एटिपिकल है उनके साथ में तो ये जो एक्स्ट्रा पिरामिडल रिएक्शंस जो है ना के बराबर ही होती है एक तरीके से, ठीक है। तो आपके कौन सी ड्रग कोज करेगी ये जो extra pyramidal reactions occur due to, देखिए अल्कोहल एंड निकोटिनिक एसिड दिया है, ट्राईमिथाडायोन एंड ये है कॉलिस्टिमिथेन है, हेलोपेरिडोल, क्लोरोक्विन एंड क्विनिडीन। तो देखिए आपका हेलोपेरिडोल जो होता है ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव में आता है, ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव होता है जो आपके एंटी साइकोटिक ड्रग्स पढ़ते हैं उसमें आपका ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव में हेलोपेरिडोल आता है, तो ये एक्स्ट्रा पिरामिडल रिएक्शंस देखने को मिलेगी इसके साथ में, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। जैसे which of the following mediators is found in long descending pathway from mid mid brain to dorsal horn, prostaglandin E, enkephalin, dynorphin, glutamate. तो देखिए ये ऑप्शन बी हो जाएगा, एनकेफेलिन। नेक्स्ट है indicate the local anaesthetic which is ester of para-amino benzoic acid. तो देखिए लिडोकेन, मैपिवाकेन, कोकेन या प्रोकेन। तो प्रोकेन होता है लोकल एनेस्थेटिक होता है जो क्या है ester of para-amino benzoic acid. Next है which drug produce extra pyramidal side effect. तो मैंने अभी आपको बताया एक्स्ट्रा पिरामिडल रिएक्शन से एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं जो आपके एंटीसाइकोटिक ड्रग में जो टिपिकल एंटीसाइकोटिक के साथ में देखने को मिलते हैं। जैसे हमने अभी एग्जाम्पल में हेलोपेरिडोल देखा तो वही यहाँ पर भी दिया है आपको, प्रीगैबलिन दिया, हेलोपेरिडोल, एल्प्राजोलाम या इमिप्रामिन। देखिए इमिप्रामिन तो हमारे एंटी डिप्रेसेंट्स में आ जाती है, टीसीएज में आते हैं, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में आती है, एल्प्राजोलाम या आपके बेंजोडायजेपिन्स में आते हैं ना। तो आपका जो है ये एंटीसाइकोटिक में तो ये हेलोपेरिडोल ही दिया है, वैसे आपको ऑप्शन बी ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which drug is used for treatment of absence seizure के ट्रीटमेंट में ड्रग बताइए। लैकोसमाइड है, फेनिटोइन, गाबापेंटिन, इथोक्स इथोक्सीमाइड इथोसक्सीमाइड है, ये ऑप्शन बी हो जाएगा। इथोसक्सीमाइड जो है एब्सेंस सीजर के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। जैसे in pharmaceutical chemistry nitrazepam comes under which category of drug. तो नाइट्राजिपाम कौन सी कैटेगरी में आता है, हिप्नोटिक, एंटीफंगल, एंटीमलेरियल या एंटीबायोटिक। तो नाइट्राजिपाम जो होता है हमारा, तो ये क्या है, एक टाइप का बेंजोडायजेपिन होता है। तो किस में आएगा, एंटीफंगल तो होते नहीं, ना ही एंटी मलेरियल होते, ना ही एंटीबायोटिक होते। बिल्कुल सिंपल आंसर निकल के आ रहा है, हिप्नोटिक होते हैं, सेडेटिव हिप्नोटिक्स में आप लोग पढ़ते हो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है in sedative and hypnotic sleep has been classified into two parts on the basis of electrophysiological studies REM and NREM. What is the full form of NREM? क्या आपको फुल फॉर्म बतानी है। तो देखिए ऑप्शंस में नाइट, एन से नाइट तो नहीं होता, ना ही नेगेटिव होता, ना ही नाइट होता, नॉन होता है। Non rapid eye movement is the answer of your question. Next है benzodiazepine act primarily by potentiating the action of which neurotransmitter. देखिए बेंजोडायजेपिन्स जो होते हैं, देखिए ये क्या होता है, सिडेटिव हिप्नोटिक है ना, इनको यूज किया जाता है। तो ये क्या करेंगे, मतलब कि सिडेशन कराना है, इनका हिप्नोटिक इफेक्ट है, तो ये क्या करेंगे, इनिबिशन। देखिए आपका जो गाबा होता है ये इनिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर होता है, क्या होता है, इनिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर होता है, तो इसको पोटेंशिएट करेंगे, है ना। तो आपका जो बेंजोडायजेपिन कह रहे हैं कि कौन किसको किसके एक्शन को पोटेंशिएट करते हैं, तो ये हमारे गाबा के एक्शन को पोटेंशिएट करते हैं। गाबा फैसिलिटेटरी एक्शन होता है, गाबा के एक्शन को फैसिलिटेट करते हैं, पोटेंशिएट करते हैं। ओके, तो आपका ये जो है बेंजोडायजेपिन्स का गाबा फैसिलिटेटरी एक्शन होता है, ध्यान रखना है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following drug act by inhibiting the reuptake of serotonin and norepinephrine. देखिए सीरोटोनिन और नोरएपिनेफ्रिन, सीरोटोनिन एंड नोरएपिनेफ्रिन जो है, नोरएपिनेफ्रिन और नोर एड्रेनलिन बोल दीजिए, इसके रीअपटेक को इनिबिट करेगी। देखिए ऑप्शन में पहले तो देखिए एमिट्रिप्टाइलिन दिया है, फिनाइल्जिन तो आपके माओ इनिबिटर्स में आता है, नॉन सेलेक्टिव माओ इनिबिटर में फिनाइल्जिन, ट्रेनाइल सुप्रीम आएंगे, दोनों ऑप्शन काट दीजिए, यहाँ पर ये नहीं होंगे, एम्फेटामिन का भी ये नहीं होगा। तो आपका आंसर तो देखिए होना है एमिट्रिप्टाइलिन। देखिए एमिट्रिप्टाइलिन आपका आता है कहाँ पर आता है, टीसीएज में आता है। एंटी डिप्रेसेंट्स का क्लासिफिकेशन आप लोग पढ़ोगे तो टीसीएज आते हैं ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स, नाम से ही पता लग रहा है ट्राईसाइक्लिक, इनका जो स्ट्रक्चर होता है ना इसमें तीन रिंग होते हैं। ओके, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में देखेंगे आप, एक तो होते हैं N A plus five H T reuptake inhibitor, reuptake inhibitor है, और एक होते हैं प्रिडोमिनेंटली एन ए के रीअपटेक को इनिबिट करते हैं। ठीक है, तो देखिए आपके जो N A and five S T reuptake inhibitors होते हैं, इसमें हमारी ड्रग आती है इमिप्रामिन आता है, जो अभी ऑप्शंस में तो एमिट्रिप्टाइलिन दिया है, इमिप्रामिन आता है, एमिट्रिप्टाइलिन आता है जो हमारे ऑप्शंस में दे रखा है। ओके, ट्रिमिप्रामिन आता है, क्लोमिप्रामिन आता है, डॉक्सीपिन आता है, डोथिपिन आता है। ये होते हैं N A and five S T, N A plus five S T reuptake inhibitor, मतलब कि नोर एड्रेनलिन या नोर एपिनेफ्रिन, और फाइव एस टी मतलब क्या होता है, फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन, या इसी को क्या कहेंगे, सीरोटोनिन कहते हैं। तो सीरोटोनिन है ना, अगर आप फाइव एस टी को फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन या सीरोटोनिन बोल सकते हैं, सीरोटोनिन एंड नोर एड्रेनलिन या नोर एपिनेफ्रिन बोल सकते हैं। तो सीरोटोनिन एंड नोर एपिनेफ्रिन के रीअपटेक को इनिबिट करने वाला ही तो आपसे पूछा था, तो ये आपका एमिट्रिप्टाइलिन हो जाएगा, जो हमारे टीसीएज में आते हैं, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में आते हैं, जो हम डिप्रेशन एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग के क्लासिफिकेशन में हम लोग पढ़ते हैं। ओके, तो क्लियर हो गया एमिट्रिप्टाइलिन क्या है, तो ये N A and five S T दोनों के रीअपटेक को इनिबिट कराती है। अगर आपसे पूछे प्रिडोमिनेंटली एन ए रीअपटेक इनिबिटर, जो N A nor adrenaline और नोर एपिनेफ्रिन के रीअपटेक को इनिबिट करेंगे, तो उसमें आ जाएगा इमिप्रामिन। देखिए आपने इसमें इमिप्रामिन पढ़ा ना, तो इमिप्रामिन का मेटाबोलाइट होता है डेसीप्रामिन, जो इसमें आएगा नोर
जो predominantly noradrenaline reuptake inhibitor में इमिप्रामिन का मेटाबोलाइट डेसीप्रामिन होता है, एमिट्रिप्टाइलिन का मेटाबोलाइट नोरट्रिप्टाइलिन आता है, और दो ड्रग और आती है, अमो ये एक, एक तो होती है अमोक्सापिन होती है, एक रिबोक्सिटिन होती है। तो अभी मैंने सारा क्लासिफिकेशन आगे लिखा हुआ है, मैं आपको क्लियर कर दूंगी। ओके, तो अभी जो है आप ये समझ जाइए कि इसका आंसर एमिट्रिप्टाइलिन मेरे हिसाब से आप लोगों को क्लियर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखिए यहीं पे लिखा भी हुआ क्लासिफिकेशन। देखिए आपका एंटी डिप्रेसेंट्स का क्लासिफिकेशन देखिए, एक तो इसमें रीमा वाली ड्रग आती है, reversible inhibitor of MAO A, moclobemide and chlorgyline. TCAs में N N five S T reuptake inhibitor, मतलब एन ए मतलब कि नोर एड्रेनलिन, आपके क्वेश्चन में नोर एपिनेफ्रिन दिया था, बात एक ही है, है ना। फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन या सीरोटोनिन बोल दीजिए, है ना। तो इन दोनों के रीअपटेक को इनिबिट करेगी आपकी इमिप्रामिन करेगी, एमिट्रिप्टाइलिन जो ऑप्शन में दिया था, ट्रिमिप्रामिन, डॉक्सिपिन, डोथिपिन, क्लोमिप्रामिन। और प्रिडोमिनेंटली एन रीअपटेक इनहिबिटर आप लोग देखेगो, देखोगे तो इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट होता है डेसीप्रामिन, एमिट्रिप्टाइलिन का नोट्रिप्टाइलिन होता है। दो नाम तो यहीं से याद हो गए, अमोक्सापिन, रिबॉक्सिटिन और याद करना है। सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर जिसका जो हमने देखे थे सीरोटोनिन के रीअपटेक को इनहिबिट कर रहे थे, देखिए नाम में ही इनके मैकेनिज्म छुपा है। इनका मैकेनिज्म ये है कि सीरोटोनिन के रीअपटेक को इनहिबिट कर रहे हैं, और इनका मैकेनिज्म क्या है, ये एन ए नोर एड्रेनलिन के रीअपटेक को इनहिबिट कर रहे हैं। तो इनके क्लासिफिकेशन से आपको मैकेनिज्म मेरे हिसाब से क्लियर हो रहा है, है ना। एस एस आर आई इसकी drug fluoxetine, fluvoxamine, sertraline, citalopram, escitalopram, paroxetine होता है। फिर एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो आपको नाम जो है याद होने चाहिए। ओके, तो देखिए इस सी एन एस की ड्रग का जो क्लासिफिकेशन है थोड़ा सा ट्रिकी है क्योंकि ड्रग्स के नाम इस टाइप के हैं, लेकिन आप इनको पढ़ोगे ना दो बार, तीन बार, चार बार, मतलब कि रीड करिए इनको, जितना पढ़ोगे उतना ना ये ड्रग आपके साथ फेमिलियर हो जाएंगे, आपको जो है याद हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स में trazodone, mianserin, mirtazapine, venlafaxine, duloxetine, tianeptine, amineptine, bupropion. जब ये फर्स्ट टाइम हम लोग पढ़ेंगे ना तो हम इनको ऐसे इतना अच्छे से पढ़ भी नहीं पाते, धीरे धीरे पढ़ेंगे, ट्राजोडोन, मियांसीरिन, मिर्टाजेपिन ऐसे ऐसे पढ़ेंगे, लेकिन पढ़ते रहेंगे, एक बार पढ़ी, दो बार पढ़ी, तीन बार पढ़ी, चार बार पढ़ी, है ना, फिर हम ऐसे बिल्कुल मतलब कि अच्छे से याद हो जाएंगे। एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट में अच्छा हो कौन से है, trazodone, mianserin, mirtazapine, venlafaxine, duloxetine, tianeptine, amineptine, bupropion, ये सारे आपके क्या है, एटिपिकल एंटी जो है डिप्रेसेंट्स ड्रग है। ओके, नेक्स्ट है which of the following is mono amine oxidase inhibitor. MAO inhibitor आप लोगों से पूछा है कौन सा ड्रग है। देखिए ट्रेनाइलसिप्रोमिन, आइसोकार्बोक्साजिड, फिनाल्जिन, देखिए तीनों ही आपके नॉन सेलेक्टिव माओ इनिबिटर के नाम दिए हुए हैं, तो ऑल हो जाएगा आपका, तीनों ही आपके क्या है नॉन सेलेक्टिव माओ इनिबिटर। देखिए माओ मतलब कि मोनो अमीन ऑक्सीडेज है ना, तो ये क्या है, एक माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम होता है। तो आपने देखिए एंटी डिप्रेसेंट्स में तो क्या पढ़े, माओ ए इनिबिटर पढ़े, reversible inhibitor of MAO A RIMA के नाम से है ना। माओ बी इनिबिटर मैंने आपको कहाँ बताया था, जब मैंने कौन सी पार्किंसंस डिजीज की ड्रग बताई थी ना,
तो मैंने आपको माओ बी इनिबिटर बताया था जिसमें आपका सिलेजिलिन आया था, है ना। और एक आपके नॉन सेलेक्टिव माओ इनिबिटर होते हैं जिसमें आपका ये आ जाता है कौन सा, ट्रेनाइलसिप्रोमिन, आइसोकार्बोक्साजिड, फिनाल्जीन। ओके, ये नॉन सेलेक्टिव माओ इनिबिटर्स होते हैं। ओके, तो यही लिखा हुआ है इसमें। नेक्स्ट है which of the following anticholinergic drug is commonly used to treat Parkinson's disease symptoms. देखिए हमने पढ़ा था कि, अम, पार्किंसंस में हमने क्या पढ़ा था कि जो आपका, अ, कोलिनर्जिक है, है ना, और जो डोपामिनर्जिक है, न्यूरॉन्स है, दोनों का इम्बैलेंस हो जाता है, है ना, दोनों का इम्बैलेंस हो जाता है। जो हमारा डोपामिनर्जिक न्यूरॉन का डिजनरेशन होता है, जैसे डोपामिन तो कम हो जाएगा, एसिटाइलकोलिन का, अ, लेवल तो उतना ही रहता है, नॉर्मल रहता है, लेकिन डोपामिन कम होने से क्या होता है, इम्बैलेंस हो जाता है। इसलिए क्या करेंगे, या तो डोपामिन को बढ़ा दो या कर, क्या करो, एसिटाइलकोलिन को कम कर दो। तो इसलिए पार्किंसंस डिजीज में जो ड्रग यूज होती है वो सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स भी यूज किए जाते हैं। तो कौन कौन से सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स है जो पार्किंसंस डिजीज में यूज किए जाते हैं, तो उसमें देखिए बेंजट्रोपिन दिया, ऑक्सीब्यूटाइनिन, स्कोपोलामाइन, इप्राट्रोपियम, आपका ऑप्शन ए बेंजट्रोपिन हो जाएगा। बाकी इप्राट्रोपियम कहाँ पढ़ा था याद करके बताइए, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड और टायोट्रोपियम ब्रोमाइड कहाँ पढ़े थे हमने, जब हमने पढ़े थे, अ, drug used for bronchial asthma, है ना, तो उसमें ब्रोंकोडायलेटर्स आप लोगों ने पढ़े थे ना, तो उसमें एंटीकोलिनर्जिक ड्रग भी ब्रोंकियल अस्थमा में यूज की जाती है। कौन कौन से एंटीकोलिनर्जिक्स है ब्रोंकियल अस्थमा में यूज करते हैं, आपका ipratropium bromide and tiotropium bromide use किया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, तो इसमें, अ, जो है सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक के नाम भी लिखे हुए हैं। एक तो बै-, ये आपका ट्राईहेक्सीफेनिडाइल, बेंजहेक्सोल, प्रोसाइक्लिडिन, बाइपेरिडिन, ये सब भी होते हैं। जैसे which of the following is analeptic drug. Analeptic का मतलब होता है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट होता है। कैफीन, निकेथमाइड, कोकेन या amphetamine. This is nikethamide, option B. Next है what does the acronym S S R I stand for in drug classification. तो एस एस आर आई तो अभी ये तो हमने देख ही लिया, बिल्कुल ही सिंपल है। एस एस आर आई का सिंपल आपसे फुल फॉर्म ही तो पूछ रखा है इसमें, है ना, तो फुल फॉर्म तो आपको पता ही है क्या है, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर। तो एस से सेलेक्टिव होगा, ना कि सीरम, सिंथेटिक भी नहीं होगा, सीरोटोनिन भी नहीं होगा, बचा क्या option 4 selective serotonin reuptake inhibitor, है ना। ने इसमें ड्रग कौन कौन सी बताई थी, आ, क-, जो है selective serotonin S S R Is, fluoxetine, fluvoxamine, sertraline, sertraline और क्या थी इसमें, सिटालोप्राम, सर्ट्रालिन, एस से होगा ना, सर्ट्रालिन, सिटालोप्राम, एसिटालोप्राम एंड परोक्सिटिन, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a benzodiazepine used for its sedative and hypnotic property. देखिए बेंजोडायजेपिन नहीं है कौन सी ड्रग, अल्प्राजोलम बेंजोडायजेपिन में आता है, जेलप्लोन जो है ये नॉन बेंजोडायजेपिन्स में आते हैं, किस में होते हैं, नॉन बेंजोडायजेपिन्स होते हैं, है ना, जेलप्लोन, जोपिक्लोन, है ना ये, और एक लोराजिपाम भी बेंजोडायजेपिन है, टिमाजिपाम भी होता है। ऑप्शन बी क्लियर है आपको, not a benzodiazepine, option B zaleplon. जैसे which of the following medications belong to the class of drug known as
टिपिकल एंटीसाइकोटिक में आती है and is use to treat psychotic disorders including schizophrenia. ठीक है, तो टिपिकल एंटीसाइकोटिक की ड्रग बता दीजिए कौन सी है। सिंपल एंटीसाइकोटिक के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। देखिए लोराजिपाम तो आपका जो बेंजोडायजेपिन्स में आता है, डायजेपाम भी बेंजोडायजेपिन, एमिट्रिप्टाइलिन अभी हमने देखा ट्राईसाइक्लिक एंटीडिप्रेसेंट्स में हमने देखा था ना अभी, एमिट्रिप्टाइलिन, एन नोरएपिनेफ्रिन एंड सीरोटोनिन के रीअपटेक को इनिबिट करा रहा था, है ना, एमिट्रिप्टाइलिन। तो बचा क्या, हेलोपेरिडोल जो ब्यूटायरोफिनोन डेरिवेटिव होता है, एंटीसाइकोटिक ड्रग में आता है, टिपिकल एंटीसाइकोटिक में आता है। ऑप्शन फोर बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। Next, which of the following drug is commonly associated with drug dependence and addiction? बताइए कौन सी क्लास है जो ड्रग डिपेंडेंस और एडिक्शन कराती है? एस्प्रिन कराएगी, नहीं कराएगी, एंटीहिस्टामिनिक, एंटीबायोटिक, आपका ओपियोइड्स आ जाएगा इसमें ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following medications belong to the class of drug known as barbiturates में आती है drug and is commonly used as anti epileptic और सेडेटिव होता है। बताइए डाइथाइल ईथर, फिनोबार्बिटोन, हेलोथेन, मिथोहेक्सिटोन सोडियम। देखिए आपका बार्बिचुरेट भी है और एंटी एपिलेप्टिक और सेडेटिव प्रॉपर्टी भी रखता है, दैट इज फिनोबार्बिटोन, है ना। तो एंटी एपिलेप्टिक के क्लासिफिकेशन में आप फर्स्ट कैटेगरी पढ़ते हो कि बार्बिचुरेट्स में फिनोबार्बिटोन आता है। ओके, ऑप्शन टू राइट हो गया। नेक्स्ट है, which of the following medications belong to the class of drug known as local anaesthetic में आती है ड्रग, ध्यान से पढ़ लीजिए, लोकल एनेस्थेटिक कैटेगरी की ड्रग है, commonly use to provide temporary pain relief by blocking nerve signal in specific area of the body. इतना बड़ा क्वेश्चन लिखने से लिख रखा है इन्होंने, बट आपसे सिंपल लोकल एनेस्थेटिक की ड्रग ही तो पूछी है, बाकी बा, बाद में तो लोकल एनेस्थेटिक का काम बता रखा है कि कैसे करते हैं, कि भाई किस लिए यूज करते हैं इसको, बस आपको सिंपल लोकल एनेस्थेटिक की ड्रग पूछी हुई है। एक्टिनोमाइसिन आता है लोकल एनेस्थेटिक में, नहीं आता। इंडोमिथासिन पढ़ा है क्या, तो आपने एनसेड्स में पढ़ा होगा मेरे हिसाब से। मैथिमाजोल कहाँ यहाँ पढ़ा है, यहाँ पढ़ा ही नहीं लोकल एनेस्थेटिक में, क्योंकि हमने ये तो एंटीथायरॉइड ड्रग में पढ़ा था। तो अब बचा क्या, देखिए एलिमिनेशन मेथड से भी निकल के आ रहा है क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। लिग्नोकेन हमारा आंसर हो जाएगा, लिग्नोकेन, लिडोकेन, है ना, जाइलोकेन भी बोल देते हैं इसको। ऑप्शन टू हो गया आपका राइट। नेक्स्ट है, which of the following is an example of an intravenous anaesthetic. I intravenous anaesthetic में आता है commonly use for inducing general anaesthesia in medical procedure. देखिए जनरल एनेस्थेटिक्स क्लासिफिकेशन मैंने आपको पढ़ाया, तो उसमें एक तो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स बताए थे, दूसरे इंट्रावीनस एनेस्थेटिक्स बताए थे, है ना। तो अब ये इंट्रावीनस वाला बता दीजिए मेरे को। देखिए प्रोपोफोल या नाइट्रस ऑक्साइड तो आपका इनहेलेशनल में आता है, हेलोथेन, लिडोकेन तो आपका जो है लोकल एनेस्थेटिक की ड्रग है। देखिए आपका बिल्कुल सिंपल ही निकल के आ रहा है कि प्रो एक जो इंट्रावीनस की ड्रग ही एक दे रखी है प्रोपोफोल, जो इंड्यूसिंग इंडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, तो आपको ऑप्शन जो है वन हो गया, प्रोपोफोल हो जाएगा। देखिए क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया था, इनहेलेशनल में कौन कौन सी ड्रग्स आती है और इंट्रावीनस में कौन सी आती है। जनरल एनेस्थेटिक्स का क्लासिफिकेशन है ये। तो इंट्रावीनस में इंड्यूसिंग एजेंट में देखिए आपका थायोपेंटोन आता है, मिथोक्सिटोन, प्रोपोफोल और इटोमिडेट आते हैं। तो ये सारे इंट्रावीनस एनेस्थेटिक्स होते हैं। देखिए ये जो क्लासिफिकेशन जनरल एनेस्थेटिक्स का, लोकल एनेस्थेटिक्स का, मतलब क्लासिफिकेशन तो सारा ही इंपॉर्टेंट है, बट कुछ कुछ क्लासिफिकेशन होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, है ना। जैसे हमारे एनेस्थेटिक वाले, लोकल एनेस्थेटिक का, जनरल एनेस्थेटिक्स का, है ना। नेक्स्ट है which of the following type of drug dramatically affect perception, emotions and mental process, stimulant, hallucinogens, depressants, narcotic analgesic. तो ये देखिए एम्स पटना में पूछा था क्वेश्चन, इसका आंसर क्या था, ये था option two hallucinogens. Next question है which of the following is not a feature of zopiclone drug acting on CNS. तो ये भी देखिए एम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब इसका आंसर आप लोग देखिए, जोपिक्लोन वही है न्यूअर बेंजोडायजेपिन, मतलब कि नॉन बेंजोडायजेपिन जो है ना वो है ये। तो देखिए they produce depression of CNS in dose dependent manner, तो ये जो है सीएनएस को डिप्रेस नहीं कराते। कह रहे हैं they produce depression of CNS in dose dependent manner, they exhibit muscle relaxant property, it exhibit anti convulsant and sedative property, useful in short term management of insomnia. ठीक है, तो ये आपके short term management of insomnia में यूज होते हैं। तो आपको नोट पूछ रखा है, तो देखिए इसका आंसर दिया हुआ है आपका क्या, they depress CNS in dose dependent manner. Okay, next question देखिए, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिचुरेट आपसे पूछा है। दो नाम याद रखने अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग में, एक तो आता है मिथोहेक्सिटोन आता है, मिथोहेक्सिटोन आता है, दूसरा थायोपेंटोन आता है। ये दो नाम याद कर लीजिए। अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिचुरेट्स में मिथोहेक्सिटोन एंड थायोपेंटोन बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ड्रग बहुत ज़्यादा। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सीआरपीएफ में पूछा था ये recently question. Next which of the following drug classification used to treat seizures and epilepsy के लिए कौन सी ड्रग यूज करेंगे? सीजर्स के लिए anti epileptic drug, anti convulsant drug बोल दीजिए, है ना। देखिए एंटी कन्वल्सेंट एंटी डायबिटिक थोड़ा ना यूज करेंगे, एंटी साइकोटिक एंटीपायरेटिक नहीं, हम तो यूज करेंगे एंटी कन्वल्सेंट यूज करेंगे। नेक्स्ट ये देखिए महाराष्ट्र में पूछा हुआ क्वेश्चन है recently. Next which of the following drug classification is known for its ability to slow down central nervous system को स्लो कराती है एंड इंड्यूस कराती है ड्राउजीनेस। ओके, कौन सी ड्रग है ये? स्टिमुलेंट। देखिए स्टिमुलेंट होंगे तो ये सीएनएस को स्लो डाउन तो नहीं करेंगे। ओपियोइड, हालुसिनोजेंस नहीं, सेडेटिव्स हो जाएंगे हमारे option D. Okay, next which of the following is common pre anaesthetic medications use to reduce anxiety को रिड्यूस करने के लिए यूज करेंगे and induce drowsiness before surgery.
ओके, तो आपकी एट्रोपिन तो नहीं होगा, है ना। एट्रोपिन है क्या यहाँ पे कि एंजाइटी को रिड्यूस करेगा। अरे एंजाइटी को रिड्यूस करने के लिए तो आप लोग या तो बेंजोडायजेपिन दीजिए, है ना। तो देखिए एपिनेफ्रिन नलोक्सोन ना होके मिडाजोलाम हो जाएगा आपका option B. Okay, next question है which of the following medications is known to have a potentially dangerous interaction with certain anti depressants leading to life threatening conditions called serotonin syndrome cause करा देती है। कौन सी क्लास की ड्रग कराती है? एंटीबायोटिक, एंटीकोएगुलेंट नहीं होगा, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर या एनसेड्स, एनसेड्स भी नहीं होगा, एसएसआरआईज होते हैं ये हमारे सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स होते हैं। Next adrenaline is used with administration of local anaesthetic agent. देखिए लोकल एनेस्थेटिक एजेंट के साथ में एड्रेनलिन दिया जाता है, क्यों? ड्यूरेशन ऑफ एक्शन को प्रोलोंग कराने के लिए, prolong the duration of action of local anaesthetic. Okay, option B right हो जाएगा। नेक्स्ट which is atypical antipsychotic आप लोगों से पूछा, एटिपिकल वाला। ओके, हेलोपेरिडोल तो टिपिकल में आया था, है ना, ब्यूटाइरोफिनोन डेरिवेटिव, ओलेंजापिन आपका एटिपिकल में आ जाएगा, थायोरिडाजिन, पेनफ्लूरिडोल ये भी टिपिकल के हैं, तो ऑप्शन तो है बी हो जाएगा। ओलेंजापिन इज एटिपिकल। एटिपिकल के नाम देखिए, clozapine, risperidone, olanzapine, quetiapine, aripiprazole and ziprasidone, these are atypical antipsychotics. Okay, जैसे माओ इज क्लासिफाइड एज, आ तो माओ क्या है? प्रोटीन इनहिबिटर है, कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट है, एक टाइप का माओ मोनो अमीनो ऑक्सीडेज तो एंजाइम ही है, माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम होता है ये को। ओके, नेक्स्ट है, आ, ये लिखा भी हुआ इसमें, माओ क्या माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम होता है, इन वो क्या कराता है? ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन कराता है बायोजेनिक अमीन्स का, लाइक एड्रेनलिन, नोर एड्रेनलिन, डोपामिन और फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन। ठीक है, तो दो आइसो एंजाइम फॉर्म माओ के have been identified, MAO A और माओ बी। माओ ए जो होता है प्रिडोमिनेंटली डीएमिनेट करता है फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन या नोर एड्रेनलिन को, इसलिए हम जो आपकी डिप्रेशन में जो एंटी डिप्रेशन ड्रग में reversible inhibitor of MAO A use करते हैं रीमा के नाम से, मोक्लोबिमाइड एंड क्लोरगाइलिन, है ना। फिर माओ बी प्रिडोमिनेंटली डीएमिनेट करेगा phenylethylamine and MAO B inhibitor में सिलिजिलिन आप लोगों ने पढ़ा है। डोपामिन कह रहे हैं डिग्रेड होता है equally by both enzyme, iso enzyme, और नॉन सेलेक्टिव माओ इनहिबिटर में हमने पढ़े थे tranylcypromine, isocarboxazid and phenelzine. Next which of the which class of anti depressant is known for its dual mechanism है इसका, क्या कर रही है? इनहिबिट करा रही है रीअपटेक ऑफ दोनों का, सीरोटोनिन का भी और नोर एपिनेफ्रिन का भी रीअपटेक इनहिबिट करा रही है। Okay, and is often used in treatment of major depressive disorders में और जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर में भी इसको यूज कर रहे हैं। कौन सी है ये? तो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स दे रखी है आप लोगों को, सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर में तो एस एस आर आई होता है, तो सिर्फ सीरोटोनिन के रीअपटेक को इनहिबिट करेंगे। कह रहे सीरोटोनिन नोर एपिनेफ्रिन इनहिबिटर हो जाएगा या मोनोअमीन ऑक्सीडेज इनहिबिटर, तो ये आपके सीरोटोनिन और नोर एपिनेफ्रिन दोनों के रीअपटेक को इनहिबिट करा रहे हैं, ऑप्शन जो है सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which anti epileptic drug act by inhibiting central effect of excitatory amino acid, diazepam, lamotrigine, ethosuximide, topiramate. तो ये आपका लेमोट्रिगिन होता है। ओके, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। एंटी एपिलेप्टिक ड्रग में हमारा लेमोट्रिगिन आता है। Next gingival hyperplasia is related to, तो कौन सी ड्रग का जो है ये साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, जिंजिवल हाइपरप्लाजिया करा देती है। Ethosuximide, gabapentin, phenytoin, valproic acid. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवर्स इफेक्ट है ये आपके फेनिटोइन के साथ देखने को मिलते हैं आपको, जिंजिवल हाइपरप्लाजिया करा देती है। ओके, ऑप्शन सी हो जाएगा। Next general anaesthetic administer intravenously, तो देखिए अभी हमने देखा था जनरल एनेस्थेटिक्स जो होते हैं, एक तो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स, इसमें इनहेलेशनल ड्रग आती है, एक इंट्रावीनस आते हैं ना। तो इनहेलेशनल में आपने जैसे हेलोथेन, एनफ्लूरेन ये सब पढ़े थे, है ना। और इंट्रावीनस में अभी हमने देखे थे इंड्यूसिंग एजेंट्स में प्रोपोफोल, ये सब पढ़े थे। अभी देखिए आपको दिया क्या है ऑप्शंस में, फिनोबार्बिटोन दिया है, कीटामिन दिया है, एलोबार्बिटोल, पिक्रोटॉक्सिन। तो कौन सा हो जाएगा, कीटामिन पढ़ा था हमने इंट्रावीनस में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है drug of choice for prophylaxis of manic attack के प्रोफाइलैक्सिस के लिए हमारा ड्रग हो जाएगा कौन सा, लिथियम देते हैं। और लिथियम का कौन सा सोल्ट पढ़ते हो, लिथियम कार्बोनेट होता है, है ना। नेक्स्ट है स्पेसिफिक बेंजोडायजेपिन एंटागनिस्ट पूछ लिया। बेंजोडायजेपिन एंटागनिस्ट का नाम आते ही आपने समझ जाना है कौन सी ड्रग की बात हो रही है, फ्लूमाजिनिल की बात हो रही है। Okay, flumazenil is benzodiazepine antagonist. अगर बेंजोडायजेपिन की पॉइजनिंग हो गई तो हम लोग एंटीडोट दे सकते हैं, फ्लूमाजिनिल है हमारे पास। तो ये पॉइजनिंग हमको देखने को मिलती है क्योंकि ये एज ए सिडेटिव हिप्नोटिक ये ड्रग्स यूज़ की जाती है, है ना। तो स्लीपिंग पिल्स के तरीके से आती हैं, तो ये हो जाता है ना इसकी पॉइजनिंग। तो इसमें जो है हम एंटीडोट दे सकते हैं, फ्लूमाजिनिल है हमारे पास। Okay, use for treatment of diazepam overdosing poisoning के केस में, है ना। तो फ्लूमाजिनिल दे रखा है इसमें, ऑप्शन ए में ही दे रखा है फ्लूमाजिनिल, तो भाई ऑप्शन ए राइट हो गया। नेक्स्ट है fomepizole is antidote of, fomepizole alcohol dehydrogenase inhibitor होता है फॉर्मिपिजोल, तो ये इथाइलिन ग्लाइकोल पॉइजनिंग के लिए एंटीडोट होता है, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाना है। Next which one of the following is not endogenous opioid peptide. Endogenous opioid peptide में आपकी ड्रग आती है कौन कौन सी, देखिए एनकेफेलिन्स आते हैं, met enkephalin, leu enkephalin, dynorphin, beta lipotropin इसमें नहीं आता, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है short half life of thiopental. Ultra short acting drugs में आप लोगों ने देखा था ना, थायोपेंटल आता है, मिथोहेक्सिटोन भी आता है। तो क्या इसकी जो शॉर्ट हाफ लाइफ है थायोपेंटल की वो क्यों होती है, ड्रग का एक्सक्रीशन की वजह से, मेटाबॉलिज्म में रीडिस्ट्रीब्यूशन। देखिए इसका रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, इसकी वजह से जो है इसकी हाफ लाइफ शॉर्ट होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है ten eleven epoxide is metabolic product of phenytoin, carbamazepine, valproic acid या इथोसक्सीमाइड। तो ये आपका कार्बामाजिपिन होता है, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है hetero atom present in phenothiazines. देखिए फिनोथायाजीन्स का स्ट्रक्चर आप लोगों को पता है, अगर नहीं भी पता तो भी जो है हमारा आंसर निकल आएगा। देखिए फिनोथायाजीन्स है ना, कौन कौन से इसमें हिटेरो एटम है। देखिए थाया का मतलब क्या है, सल्फर, तो इसमें सल्फर प्रेजेंट होगा, तो सल्फर वाला ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन, इसमें सल्फर नहीं है, फिर नाइट्रोजन इसमें भी सल्फर नहीं हो रहा, इन दोनों में सल्फर आ रहा है ना। अब देखिए थाया एजी, एजा वर्ड किसके लिए, नाइट्रोजन के लिए होता है, तो सल्फर एंड नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं हिटेरो एटम फिनोथायाजिन में। तो फिनोथायाजिन का स्ट्रक्चर एक बार आप लोग देख लेना, ओके, क्योंकि इस टाइप से जो स्ट्रक्चर्स होते हैं इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है आपके ई एस आई सी 2019 का है मेरे हिसाब से, उस पेपर में पूछा था ये question. Okay, option B right हो जाएगा। नेक्स्ट है drug which is known to include side hirsutism as a side effect. Hirsutism side effect आपका है कौन सी ड्रग का, अरे वही तो जिसने gum hypertrophy, gum hyperplasia, gingival hyperplasia cause करा रही थी, फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम करा देती है। हमारी फेनिटोइन की बात हो रही है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग में आती है, हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होती है फेनिटोइन। इसके एडवर्स इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। ओके, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। एक बार देख भी लीजिए, gum hypertrophy, hirsutism, hyper sensitivity reactions, megaloblastic anaemia करा देगी, ऑस्टियोमलेशिया करा देगी, फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम भी करा देगी, फीटस में भी टेराटोजेनिक है। Okay, hypoplastic phalanges, cleft palate, hare lip microcephaly, ये सब आपके टेराटोजेनिक इफेक्ट है, फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम करा देती है फेनिटोइन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, active metabolite of primidone responsible for anti epileptic activity. जो आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग के क्लासिफिकेशन में हमने डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स में पढ़ा था ना, इसको डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स में पिरिमिडोन आया था, है ना। तो पिरिमिडोन जो होता है इसका जो एक्टिव मेटाबोलाइट है that is phenobarbitone. Okay, तो ये फिनोबार्बिटोन में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, तो फिनोबार्बिटोन ही इसकी एंटी एपिलेप्टिक एक्टिविटी के लिए रेस्पॉन्सिबल है, ये लिखा हुआ है, ऑप्शन थ्री हो जाएगा right. Next spina bifida is associated with material use of. Spina bifida कौन सी ड्रग कराएगी, phenytoin, carbamazepine, sodium valproate, all sodium valproate करा देगी, ऑप्शन सी हो जाएगा। Next when the anaesthetic is injected in subarachnoid space, इसे क्या कहेंगे, epidural anaesthesia, surface anaesthesia, infiltration, spinal anaesthesia. तो ये भी ई एस आई सी का क्वेश्चन है 2019 वाला, तो ये स्पाइनल एनेस्थीसिया कहेंगे, इसे क्या कहेंगे, स्पाइनल एनेस्थीसिया। नेक्स्ट ड्रग कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है इन हेड इंजरी में कौन सी ड्रग कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, फिनोथायाजिन, कार्बामाजेपिन, फेनिटोइन या मॉर्फिन। मॉर्फिन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है हेड इंजरी में, contraindicated drug is morphine. Okay, option D हो जाएगा। नेक्स्ट है एक्टिव मेटाबोलाइट ऑफ इमिप्रामिन। तो मैंने अभी आपको टी सी
मतलब कि आई I mean mean, जो एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग का क्लासिफिकेशन बताया ना, तो उसमें अभी तो बताया था टीसीएस में देखिए आपके एक तो होते हैं N N five S T, N A and five S T के रीअपटेक को इनहिबिट करते हैं, एक प्रीडोमिनेंटली एन ए रीअपटेक इनहिबिटर होते हैं। तो अभी मैंने जब क्लासिफिकेशन दिखाया आपको तो उसमें N N five S T reuptake inhibitor में इमिप्रामिन आया था और इसका मेटाबोलाइट होता है इमिप्रामिन का कौन सा होता है, डेसीप्रामिन, वो आपका प्रीडोमिनेंटली एन ए रीअपटेक इनहिबिटर में आता है, है ना। इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट डेसीप्रामिन। एमिट्रिप्टाइलिन का होता है नोरट्रिप्टाइलिन, जो एमिट्रिप्टाइलिन है इसका मेटाबोलाइट होता है नोरट्रिप्टाइलिन, इमिप्रामिन का होता है डेसीप्रामिन। ये भी आपका ई एस आई सी का क्वेश्चन है प्रीवियस 2019 वाला। ओके, तो ऑप्शन सी आप लोगों का राइट हो जाएगा। इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट डेसीप्रामिन, एमिट्रिप्टाइलिन का नोट्रिप्टाइलिन, याद रहेगा ना। तो हमारा जो है ये क्वेश्चन क्लियर हो गया ऑप्शन सी। और ये जो है हमारे ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में आती है ये drug. Okay,
Antipsychotic differ from typical antipsychotic in various ways that define them as atypical. देखिए मैंने आपको एंटीसाइकोटिक ड्रग का क्लासिफिकेशन कराया था, है ना, उसमें एटिपिकल हमने एंटीसाइकोटिक्स देखे थे, ठीक है। तो कह रहे हैं एटिपिकल एंटीसाइकोटिक डिफर करते हैं फ्रॉम टिपिकल एंटीसाइकोटिक से डिफर करते हैं ये in various ways that define them atypical. देखिए आपके जो टिपिकल एंटीसाइकोटिक्स होते हैं ना, जैसे आपका हो गया हेलोपेरिडोल जो बुटायरोफिनोन डेरिवेटिव होते हैं, तो आपके जो टिपिकल एंटीसाइकोटिक होते हैं ना, इनमें बहुत से जो है ये एडवर्स इफेक्ट जैसे कि एक्स्ट्रा पिरामिडल इफेक्ट देखने को मिलता है, एक्स्ट्रा पिरामिडल। लेकिन जो आपके जो है एटिपिकल एंटीसाइकोटिक है ना, इनके साथ में ये एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट बहुत ही कम या फिर ना के बराबर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं ये एक दूसरे से डिफर करते हैं। Which one of the following is not a defining property, कह रहे हैं एटिपिकल एंटीसाइकोटिक की कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है, नोट आपसे पूछा है एटिपिकल के बारे में कौन सी सही नहीं है, ये बताना आपने। ओके, अब ये देखिए ऑप्शंस पढ़िए। कह रहे कि एटिपिकल के बारे में नोट बताना है आपने। सस्टेन्ड हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया, मतलब कि प्रोलैक्टिन के लेवल को बढ़ा देते हैं, लेकिन ये सब तो आपके जो टिपिकल एंटीसाइकोटिक का काम होता है, एटिपिकल वाले तो नहीं करते ऐसा। तो ऑप्शन तो फर्स्ट ही आपका नोट हो गया, ऑप्शन तो ए ही राइट हो जाएगा। कह रहे improved efficacy in treating the negative symptoms, ये बिल्कुल सही है। Low risk for extra pyramidal side effect, मैंने आपको बताया जो एटिपिकल होते हैं ये कम शो करते हैं एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट। कहते हैं greater serotonin receptor blockage than dopamine receptor. देखिए आपका जो देखिए साइकोसिस जो होता है, साइकोसिस में क्या होता है, डोपामिन जो होता है, डोपामिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है। किसका, डोपामिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो ये डोपामिन के डी टू रिसेप्टर को जो हमारे टिपिकल साइको एंटीसाइकोटिक्स होते हैं उनका क्या काम होता है, डोपामिन के डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कराते हैं, है ना। तो देखिए अब ये कहते हैं जो आपके टिपिकल है ये तो डोपामिन को ब्लॉक कराते हैं, लेकिन जो एटिपिकल होते हैं वो क्या करते हैं, सीरोटोनिन के रिसेप्टर पे काम करते हैं। देखिए तो कह रहे हैं greater serotonin receptor blockage than dopamine blockage, बिल्कुल सही लिखा हुआ है कि हाँ, क्योंकि तो एटिपिकल के बारे में लिखी हुई है ना ये बात, तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। देखिए हैं, तो देखिए ग्रेटर सीरोटोनिन रिसेप्टर ब्लॉकेज बिल्कुल सही है, सीरोटोनिन के five S T two receptor पे काम करते हैं ये, ओके, तो उसको ब्लॉक करते हैं। Greater serotonin receptor blockage than dopamine blockage बिल्कुल सही लिखा हुआ है।
ओके, तो मेरे हिसाब से आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है drug which produce malignant hyperthermia. देखिए मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया प्रोड्यूस करती है कौन सी ड्रग से मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया होता है, एक तो ये बात याद रखनी है, और इसके ट्रीटमेंट में क्या दोगे एक ये बात याद रखनी है। तो कौन सी ड्रग प्रोड्यूस कराती है, डायजिपाम नहीं, हेलोथेन कराती है। ओके, बाकी क्लोरोक्विन तो एंटी मलेरियल ड्रग तो आप पढ़ ही नहीं रहे हो, फेनिटोइन जो है आपकी एंटी एपिलेप्टिक है। तो हेलोथेन जो होता है ना आप लोगों का जनरल एनेस्थेटिक्स में, आप इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स में हेलोथेन पढ़ा होगा ना आप लोगों ने, तो ये मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया कोज कराता है। अब इसके लिए आपके ट्रीटमेंट के लिए क्या दोगे, आईवी डेंट्रोलिन दिया जाता है, आईवी डेंट्रोलिन दिया जाता है इसके ट्रीटमेंट के लिए, मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया के ट्रीटमेंट के लिए याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है all of the following statement about extra pyramidal effect of neuroleptics are correct except. Except पूछा है एक्स्ट्रा पिरामिडल जो इफेक्ट है न्यूरोलेप्टिक्स मतलब कि आपकी एंटीसाइकोटिक ड्रग की बात हो रही है, उसके जो एक्स्ट्रा पिरामिडल इफेक्ट है उसके बारे में सारी बात सही है एक को छोड़ के। देखिए they are caused by blockage of dopamine receptor, तो बिल्कुल सही बात है। जो आपके एंटीसाइकोटिक ड्रग होती है, जो आपके टिपिकल एंटीसाइकोटिक ड्रग होते हैं, तो क्या करा डोपामिन के डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक कराते हैं, इसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। ओके, कह रहे हैं they are less likely to be produce by clozapine than fluphenazine, तो ये भी सही है कि क्लोजापिन तो आपकी एटिपिकल में आती है, तो एटिपिकल वाले तो मैंने आपको बता दिया कम शो करेंगे, है ना, कुछ तो शो नहीं करेंगे, करेंगे तो कम शो करेंगे। जो एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट है इनके साथ में कम होते हैं। देन फ्लूफिनाजिन, फ्लूफिनाजिन आपकी जो आती है टिपिकल में आते हैं, तो इसके साथ में तो ये देखने को मिलेंगे extra pyramidal side effect. Okay, फिर कह रहे हैं neuroleptics may cause tardive dyskinesia cause कराती है, ये भी सही है। Haloperidol does not cause extra pyramidal disturbance, बिल्कुल गलत है। हेलोपेरिडोल तो आपका बुटायरोफिनोन डेरिवेटिव है, टिपिकल एंटीसाइकोटिक में आता है, तो ये तो extra pyramidal side effect cause कराएगा, डज नॉट लिखा हुआ है ना, तो आपका यही गलत हो गया क्योंकि इसमें आपसे एक्सेप्ट पूछा हुआ था, है ना। तो क्लियर है आप लोगों को option D. Okay, next question है for treatment of morphine dependence drug used is. अब देखिए ऑप्शंस देखिए, नालोक्सोन मत टिक कर देना, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। मॉर्फिन के लिए आपको एंटीडोट नहीं पूछा, आपकी मॉर्फिन की डिपेंडेंस के लिए पूछा है, मॉर्फिन की डिपेंडेंस की ट्रीटमेंट के लिए आपने ड्रग बतानी है, तो नालोक्सोन मत कर देना, इसका आंसर आपका मिथाडोन हो जाएगा। मॉर्फिन डिपेंडेंस को ट्रीट करने के लिए मिथाडोन देंगे। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next, which of the following drug is selective serotonin and norepinephrine reuptake inhibitor. देखिए आपने सेलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर तो आप लोगों ने देखे थे, फ्लॉक्सिटिन फ्लॉक्सामिन हमने देखे थे सारे ड्रग्स, है ना। अभी इसमें आपने बताना है ये सीरोटोनिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन के रीअपटेक को इनहिबिट करेंगे, है ना। तो देखिए आप कहेंगे सीरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन में एक तो आपने टीसीएस पढ़े थे, है ना, तो लेकिन अभी आपके ऑप्शन में देखिए प्रीगैबलिन, गाबापेंटिन, डुलॉक्सिटिन, ट्रामाडोल। तो आपका देखिए डुलॉक्सिटिन जो होता है ना, डुलॉक्सिटिन आपका जो
न्यूअर ड्रग्स जो हैं आपके एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग्स जो होते हैं ना, उसमें आपके जो एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स होते हैं, एटिपिकल जो एंटी डिप्रेसेंट्स होते हैं उसमें आपका डुलोक्सिटिन आता है। तो डुलोक्सिटिन क्या कराता है, देखिए डुलोक्सिटिन और एक वेनलाफैक्सिन भी होता है, वेनलाफैक्सिन। देखिए दोनों ड्रग देखिए टीसीएस की तरह है, जैसे टीसीएस आपके सीरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रिन के रिअपटेक को इनहिबिट करता है, उसी तरीके से ये भी करते हैं। लेकिन टीसीएस के साथ में आप लोगों को anticholinergic, anti adrenergic, anti histaminic side effect देखने मिलते हैं ना, वो इन ड्रग्स के साथ में देखने को नहीं मिलते, है ना, ये एटिपिकल में आते हैं, न्यूअर ड्रग्स है ये। ओके, तो देखिए हमारा जो है आ, ये जो सेलेक्टिव सीरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिअपटेक इनहिबिटर जो है ये आपका डुलोक्सिटिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डुलोक्सिटिन। और एक वेनलाफैक्सिन जो होता है ना, ये भी आपका एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स में आता है और ये भी सीरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रिन के रिअपटेक को इनहिबिट कराता है। ओके, तो दोनों ड्रग है, इनके बारे में आपने याद रखना है। तो मेरे हिसाब से आपको एक क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। ओके, महाराष्ट्र में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all drug excretion is enhanced in alkaline urine except. देखिए अल्कलाइन यूरिन में इन सब ड्रग का एक्सक्रीशन एनहेंस होगा एक को छोड़ के। अल्कलाइन यूरिन में पहले से आपको पता होना चाहिए कौन से टाइप की ड्रग का एक्सक्रीशन एनहेंस होता है। अल्कलाइन यूरिन मतलब कि बेसिक यूरिन है ना, तो इसमें आपकी जो एसिडिक ड्रग होगी ना, एसिडिक ड्रग, उनका एक्सक्रीशन एनहेंस होगा, क्योंकि एसिडिक ड्रग क्या होगी, आयोनाइज हो जाएगी। आयोनाइज होने के बाद वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी, तो क्या हो जाएगी, एक्सक्रीट आउट हो जाएगी, है ना। अब देखिए अल्कलाइन यूरिन में एसिडिक ड्रग जो है वो तो उनका एक्सक्रीशन एनहेंस होगा, तो सैलिसिलेट्स, बार्बिट्यूरेट, सल्फाडोक्सिन का एक्सक्रीशन एनहेंस होगा, एक्सेप्ट पैथिडिन। पैथिडिन के एक्सक्रीशन को एनहेंस करने के लिए यूरिन को एसिडिफाई करना होगा। पैथिडिन बेसिक अल्कलाइन नेचर की ड्रग है। देखिए अगर इस टाइप के क्वेश्चन में कई बार ना हम लोग ऑप्शन से भी आंसर निकाल कर ले सकते हैं, क्योंकि ये जो ऑप्शन होते हैं देखिए सैलिसिलेट्स, पैथिडिन, बार्बिट्यूरेट, सल्फाडोक्सिन, तो देखिए तीनों एक टाइप की ड्रग है और ये ही अलग है पैथिडिन, तो आंसर तो वैसे भी ये हो जाना, बट आपको ये पता होना चाहिए, इसका कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि अल्कलाइन यूरिन है तो कौन से टाइप के ड्रग का एक्सक्रीशन एनहेंस होगा और एसिडिक यूरिन में कौन से टाइप के ड्रग का एक्सक्रीशन एनहेंस होगा। तो मेरे हिसाब से आपको ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is tricyclic anti depressant. तो बहुत ही अच्छे से हमने पढ़ा हुआ है, अभी क्लासिफिकेशन भी हम लोगों ने क्लियर कर लिया था टीसीएस में, है ना, एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग का। तो बताइए tricyclic anti depressant fluoxetine, fluvoxamine, sertraline, citalopram, escitalopram and paroxetine, ये सारे तो आपके एसएसआरआईज में आ गए। बचा कौन सा, अमोक्सापिन ही बचा है ना, अमोक्सापिन आपका टीसीएस में आ जाएगा। बाकी फ्लॉक्सिटिन, सर्ट्रालिन, परोक्सिटिन यार एसएसआरआईज में आता है selective serotonin reuptake inhibitor. Okay,
तो ऑप्शन क्लियर हो गया अमोक्सापिन। बाकी क्लासिफिकेशन तो आप लोग देख ही चुके हैं ना। एंटी डिप्रेसेंट्स का रिवर्सिबल इनहिबिटर माओ ए में हमने रीमा के नाम से मोक्लोबिमाइड क्लोरोगाइलिन किया, टीसीएस के हमने सारे पढ़ लिए है ना, तो यह अमोक्सापिन यही आता है। और एस एस आर आईज देख लिए, एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स में हमने सारे देखे, trazodone, mianserin, mirtazapine, venlafaxine, duloxetine, tianeptine, amineptine, bupropion. Next question है लिडोकेन लोकल एनेस्थेटिक इज, तो लोकल एनेस्थेटिक में एक तो आपने क्या देखे थे, एस्टर लिंक्ड देखे थे और एक अमाइड लिंक्ड वाले देखे थे, है ना। तो देखिए लिडोकेन किस में आया था, तो अमाइड वाले में आया था, तो बेंजोइक एसिड डेरिवेटिव नहीं होगा, amino benzoic acid salicylic acid ना होके ये एनिलाइड हो जाएगा, ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट है chlorpromazine is an antipsychotic drug possessing. Chlorpromazine क्या है, एंटीसाइकोटिक ड्रग में आता है, न्यूरोलेप्टिक्स भी जिन्हें कहा जाता है। ओके, तो इसमें क्या है, ये ब्यूटारोफिनोन डेरिवेटिव है, तो इसमें तो आपका हेलोपेरिडोल आ जाएगा, थायोजेंथीन्स है, फिनोथायाजीन्स है, एक्रिडिन है, तो फिनोथायाजीन्स में आता है। क्लोरप्रोमाजीन जो है, देखिए वैसे थोड़ा सा मिल रहा है ना, क्लोरप्रोमाजीन, फिनोथायाजीन है ना, तो ये क्लोरप्रोमाजीन जो है एंटीसाइकोटिक ड्रग पोजेसिंग फिनोथायाजीन, इसमें फिनोथायाजीन रिंग प्रेजेंट है। अब फिनोथायाजीन रिंग देखिए इंपॉर्टेंट है, आपको ना इसका स्ट्रक्चर आना चाहिए, है ना। मैं ये नहीं कहूँगी आप सारी की सारी ड्रग के स्ट्रक्चर्स याद करिए, बट कुछ ड्रग्स होती है जिनके स्ट्रक्चर्स आपको याद होने चाहिए, क्योंकि वो ड्रग्स ना इंपॉर्टेंट होती है और एग्जाम्स में पूछी जाती है। जैसे फिनोथायाजीन रिंग के ऊपर एक बार एग्जाम में क्वेश्चन बना कि फिनोथायाजीन रिंग में कौन से हेटेरो एटम प्रेजेंट है, प्रीवियस वीडियो में हमने करा भी था क्वेश्चन, तो हमने देखा था सल्फर, और वैसे नाम से पता लग रहा है फिनोथाया मतलब सल्फर, एजा मतलब नाइट्रोजन, फिनोथायाजीन, तो इसमें सल्फर और नाइट्रोजन प्रेजेंट है। एक बार एग्जाम में पूछा कि फिनोथायाजीन रिंग है, इसमें कितनी रिंग है, मतलब तो एक, दो और तीन, तीन रिंग है इसमें, है ना। अभी एक बार ये क्वेश्चन आता है क्लोरप्रोमाजीन जो है इसमें कौन सी रिंग है, तो ये फिनोथायाजीन रिंग है, तो फिनोथायाजीन रिंग है, आपको इसका स्ट्रक्चर जो है ये पता होना ही चाहिए। ये तीन मतलब ये तीन रिंग बनानी है और बीच वाले रिंग में सल्फर और नाइट्रोजन प्रेजेंट होगा। ओके, तो मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया। और क्लोरप्रोमाजीन जो है ये क्या है, फिनोथायाजीन डेरिवेटिव होता है आपका क्लोरप्रोमाजीन। क्लियर है option C. Next atracurium besylate neuromuscular blocking agent is metabolized through one of the following reactions, identify that. Atracurium के लिए हमने कौन सी देखी थी, कौन सी इसमें रिएक्शंस होती है, Hofmann elimination, Michael addition, Hofmann rearrangement, Claisen condensation. तो इसमें होफमैन एलिमिनेशन देखने को मिलता है एट्राक्यूरियम के केस में। इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिर्फ एक ही ड्रग ये रिएक्शन शो करती है। एट्राक्यूरियम के साथ ही ये मॉलिक्यूलर जो, जो आपका जो है होफमैन एलिमिनेशन देखने को मिलता है, इसमें मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट होता है इसमें। ओके, कोई एंजाइम्स वगैरह इन्वॉल्व नहीं होते इसमें, सिर्फ मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट होता है। तो ये होफमैन एलिमिनेशन इसे कहा जाता है और ये एट्राक्यूरियम के साथ देखने को मिलता है क्योंकि सिर्फ एक ही ड्रग शो करते हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, तो होफमैन एलिमिनेशन में कह रहे हैं refers to inactivation of drug in body fluid by spontaneous, इसमें मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट होता है without the agency of any enzyme. इसका एग्जांपल एट्राक्यूरियम है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, pharmacology के क्वेश्चंस जहाँ पर भी बनेंगे आपके तो ये एट्राक्यूरियम वाला क्वेश्चन बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the primary mechanism of action of local anaesthetic. अब आपको जो लोकल एनेस्थेटिक इनका प्राइमरी मैकेनिज्म बता दीजिए क्या होता है। ये एक्टिवेट करेंगे लिगेंड गेटेड पोटेशियम चैनल, तो पोटेशियम चैनल को नहीं करते। Blockage of voltage gated sodium channel, stimulation of voltage gated N type calcium channel या blockage of GABA gated chloride channel. Local anaesthetic क्या करते हैं, blockage of voltage gated sodium channel, sodium channels को ब्लॉक कराते हैं ना। नेक्स्ट है which one of the following receptor is not a ligand gated ion channel receptor नहीं होता, लिगेंड गेटेड में नहीं आता। निकोटिनिक तो लिगेंड गेटेड में आते हैं, मस्करिनिक जीपीसीआर में आते हैं, फाइव एस टी के सारे के सारे जीपीसीआर में आते हैं एक्सेप्ट फाइव एस टी थ्री है ना, जो लिगेंड गेटेड में आता है। GABA A receptor H two receptor GPCR में आते हैं, तो लिगेंड गेटेड में नहीं आएंगे, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, एच टू रिसेप्टर। नेक्स्ट है केमिकली फिनोथायाजिन है, तो मैंने अभी आपको बताया फिनोथायाजिन के बारे में, इसमें कितनी रिंग है, अभी अभी हमने हम लोगों ने स्ट्रक्चर देख लिया तो तीन रिंग आपको क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following drug is five ethyl five phenyl barbituric acid. Five ethyl five phenyl, देखिए बार्बिट्यूरिक एसिड का स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे ना, उसमें फाइव नंबर पे ही इथाइल है, फाइव नंबर पे ही फिनाइल है, तो ये आपका ना फिनोबार्बिटोन के केस में देखने को मिलता है। तो थोड़ा सा स्ट्रक्चर आप लोगों ने देख लेना है। और देखिए अगर आपको ये स्ट्रक्चर वगैरह देखने हैं तो देखिए फाइव हंड्रेड क्वेश्चन का फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसमें ना इंपॉर्टेंट ड्रग्स के स्ट्रक्चर आप लोगों को मिल जाएंगे। ये वाला वीडियो आप लोगों को देख लेना, ठीक है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट में होगा, अदरवाइज नहीं मिले तो मुझे बता देना, मैं आपको इसका लिंक शेयर कर दूंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the reason to prescribe carbidopa with levodopa to parkinsonism patients. तो हम लोगों ने देख लिया था पार्किंसंस के पेशेंट्स में जो डोपामिन का प्रिकर्सर है लीवोडोपा देते हैं, बट इसका पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन ना हो जाए, उसके डिकार्बोक्सिलेशन को प्रिवेंट करने के लिए पेरिफेरी में है ना, तो कार्बिडोपा साथ में दिया जाता है कि कार्बिडोपा पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है, है ना, तो इसीलिए देते हैं, इसी रीजन से देते हैं। अब ऑप्शन में क्या है to increase peripheral metabolism of levodopa, अगर इंक्रीज ही कर देगा तो तो क्या ही काम है, पेरिफेरी में मेटाबॉलिज्म हो जाएगा, डोपामिन बन जाएगा, फिर हमारे क्या काम का, कुछ काम का ही नहीं है। तो decrease peripheral metabolism of levodopa, ये बिल्कुल सही है, डिक्रीज करता है पेरिफेरल मेटाबॉलिज्म ऑफ लीवोडोपा, ठीक है। तो आंसर ऑप्शन बी टू हो जाएगा। बाकी increase metabolism of levodopa in the brain, देखिए ब्रेन में कार्बिडोपा जाता ही नहीं है। ओके, तो आपका आंसर तो ऑप्शन टू हो गया।
नेक्स्ट है डायस्टाइल मॉर्फिन इज हीरोइन, ध्यान रखना डायस्टाइल मॉर्फिन को क्या कहते हैं, हीरोइन कहते हैं। इजी क्वेश्चन है ये, लेकिन एग्जाम में बहुत बार आया है, ये दो से तीन बार क्वेश्चन आया है। जैसे which of the following intravenous anaesthetic agent is analogue of phencyclidine and produce dissociative anaesthesia. इतना बड़ा क्वेश्चन बना रखा है, लेकिन आप लोगों ने क्लासिफिकेशन जनरल एनेस्थेटिक्स का क्लासिफिकेशन पढ़ा था ना, तो डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया के लिए आप लोगों ने कौन सा पढ़ा था, कीटामिन पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? ऑप्शन जो है बी आप लोगों का राइट होना है। नेक्स्ट है identify the drug which form more potent glucuronide conjugate metabolite as compare to parent drug, है ना। तो आपका ये जो ड्रग है इसका जो ग्लूक्यूरोनिडेशन होता है और जो मेटाबोलाइट बनता है वो ज़्यादा पोटेंट होता है पेरेंट ड्रग से। तो एस्प्रिन, लीवोडोपा, क्लोरमफेनिकोल ना होके आंसर आपका मॉर्फिन हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए मॉर्फिन जो है इसका जो मेटाबोलाइट बनता है मॉर्फिन सिक्स ग्लूक्यूरोनाइड, ये ज़्यादा पोटेंट है मॉर्फिन से। Okay, majority of glucuronides are pharmacological inactive होते हैं। In certain incidents glucuronides have been shown to be equally more effective than the parent drug, जैसे आपका मॉर्फिन के केस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which narcotic analgesic is considered to be fifty times more potent than morphine से फिफ्टी टाइम्स ज़्यादा पोटेंट है, मतलब फिफ्टी टू सेवेंटी या हंड्रेड टाइम्स, मतलब इस टाइप से होता है ये, ये आपका फेंटेनाइल होता है। Okay, fentanyl citrate. Next question है which local anaesthetic is ester of para amino benzoic acid. ये प्रोकेन हम लोगों ने देख लिया, अभी रिसेंटली एम्स के एग्जाम में पूछा भी गया था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following drug follow zero order kinetics for metabolism. तो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करती है आपकी कौन सी ड्रग, इनमें से ऑप्शन में से फेनिटोइन फॉलो करेगी, है ना। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कीटामिन प्रोड्यूस। तो अभी हम लोगों ने देखा कीटामिन डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया प्रोड्यूस कराता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है phenothiazines, butyrophenones and thioxanthenes are used in the treatment of. देखिए फिनोथायाजीन्स, बुटायरोफिनोन, थायोजेंथीन्स, ये आप लोग एंटीसाइकोटिक का जब क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं ना तो उसमें आपकी ये ड्रग्स आती हैं, है ना। तो डिप्रेशन, पेन, स्लीप डिस्टर्बेंस ना हो के आपका साइजोफ्रेनिया हो जाएगा, ऑप्शन डी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है phenobarbitone is dash acting barbiturate. Phenobarbitone किस टाइप का है, long acting, short acting, intermediate, ultra short. देखिए फिनोबार्बिटोन आपका लॉन्ग एक्टिंग बार्बिचुरेट होता है, बार्बिचुरेट है ये लॉन्ग एक्टिंग में आता है, एंजाइम इंड्यूसर भी होता है फिनोबार्बिटोन, है ना। इसको एपिलेप्सी में यूज किया जाता है। ओके, देखिए बार्बिचुरेट्स को क्ला, इनका क्लासिफिकेशन देख लीजिए आप लोग, कौन से शॉर्ट एक्टिंग है, कौन से लॉन्ग एक्टिंग, कौन से अल्ट्रा शॉर्ट, कौन से इंटरमीडिएट एक्टिंग। बार्बिचुरेट्स का क्लासिफिकेशन लिखा हुआ मैंने। अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग जो होते हैं ड्यूरेशन इनका थर्टी मिनट्स होता है, थायोपेंटोन मिथोहेक्सिटोन आते हैं। शॉर्ट एक्टिंग का ड्यूरेशन टू आवर्स होता है, hexobarbitone, cyclobarbitone, pentobarbitone, secobarbitone. Intermediate acting में आपका एमोबार्बिटोन, ब्यूटोबार्बिटोन और लॉन्ग एक्टिंग जो बहुत बार पूछा गया फिनोबार्बिटोन। ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप लोगों का, which of the following drug is MAO B inhibitor, आप लोगों ने बताना है कौन सा इसमें से MAO B inhibitor. MAO B inhibitor में हम लोगों का आम जो हम लोगों ने पढ़ा था सिलिजिलीन आता है, है ना, पार्किंसंस की ड्रग में मैंने आप लोगों को बताया था। माओ बी इनिबिटर में सिलिजिलीन आता, माओ ए इनिबिटर जो reversible inhibitor of MAO A में मोक्लोबिमाइड और क्लोरगाइलिन आया था। ओके, ऑप्शन ए क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is pure opioid antagonist. Pure opioid antagonist में आपका देखिए तीन ड्रग पढ़ते हो, नलोक्सोन आता है और नाल्ट्रिक्सोन आता है, नाल्ट्रिक्सोन आता है और नैल्मिफिन आता है, है ना, नैल्मिफिन आता है। अभी आपको नलोक्सोन दिया है मेरे हिसाब से, ऑप्शन डी क्लियर है आप लोगों को। नेक्स्ट है vigabatrin produce anti epileptic activity through. तो विगाबेट्रिन जो है ये एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, तो इसका मैकेनिज्म आप लोगों से पूछा है कैसे काम करता है ये। पोटेंशिएट करेगा GABA mediated neuronal inhibition by depressing GABA transporter नहीं, modify synaptic release of glutamate या GABA by binding to specific synaptic protein नहीं। तो ये क्या करता है, ये इनिबिट करता है GABA transaminase enzyme which degrade GABA, जो गाबा को डिग्रेड करता है ना गाबा ट्रांसअमीनेज एंजाइम, उसको इनिबिट करता है विगाबेट्रिन। ओके, तो आपका आंसर ऑप्शन सी होना है। बाकी potentiate post synaptic GABA receptor effect ये भी नहीं होगा, तो हमारा आंसर क्या होने वाला है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, amantadine in parkinsonism act by. तो पार्किंसंस की क्लासिफिकेशन में मैंने आपको बताया डोपामिन फैसिलिटेटर में बताया था ना अमेंटाडीन आता है, और अमेंटाडीन ऐसी ड्रग है जो एंटीवायरल भी होती है और पार्किंसन में भी यूज की जाती है, तो स्टिमुलेट कराती है release of dopamine from storage site. Option A आपका क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है most of the local anaesthetics are, तो most of the local anaesthetics are ester of para amino benzoic acid, option A. Next है करेक्ट स्टेटमेंट कंसर्निंग इमिप्रामिन के बारे में। इमिप्रामिन आप लोगों ने पढ़ा था, टीसीएज में पढ़ा था, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स में, इसके बारे में कौन सी करेक्ट है। देखिए टीसीएज है, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स है, बिल्कुल सही है। इंक्रीज एंजाइटी नॉर्मल सब्जेक्ट में एंजाइटी इंक्रीज करा देगी। Bio transform to an active product बनता है, एक्टिव मेटाबोलाइट बनता है, डेसीप्रामिन बनता है, सही है। सारी बातें इमिप्रामिन की करेक्ट है, ऑप्शन डी टिक कर दीजिए। नेक्स्ट है chlorpromazine is use in treatment of, देखिए प्रीवियस क्वेश्चन है उड़ीसा का, क्लोरप्रोमाजिन जो है फिनोथायाजिन डेरिवेटिव हम लोगों ने पढ़ा था, है ना, तो एंटीसाइकोटिक ड्रग में पढ़ी थी आप लोगों ने, तो किसके ट्रीटमेंट में यूज करोगे, पार्किंसोनिज्म, मेजर डिप्रेशन या साइजोफ्रेनिया, बताइए। डिप्रे जो है आपका साइजोफ्रेनिया में यूज करेंगे, ऑप्शन सी। ओके, जैसे haloperidol used as a tranquilliser, halo haloperidol हमारा बुटारोफिनोन डेरिवेटिव में आता है, एंटीसाइकोटिक के क्लासिफिकेशन में हम लोग पढ़ते हैं बुटारोफिनोन डेरिवेटिव में हेलोपेरिडोल आता है, haloperidol is butyrophenone derivative. Okay, option four मेरे हिसाब से आप लोग क्लियर है। अभी आप क्लासिफिकेशन देख लीजिए, फिनोथायाजीन्स, फिनोथायाजीन्स जो होते हैं ना
उसमें देखिए एक तो आपके एलिफैटिक साइड चेन वाले फिनोथायाजिन्स होंगे, है ना, एक आपकी पिपरिडीन साइड चेन होगी, एक फिर पिपराजीन होगी, piperidine, piperazine, aliphatic. Okay, piperazine, piperazine, aliphatic side chain वाले। तो एलिफैटिक साइड चेन वाले में तो क्लोरप्रोमाजीन आ गया और ट्राइफ्लूप्रोमाजीन। देखिए फिनोथायाजीन, थायाजीन, क्लोरप्रोमाजीन, ट्राइफ्लूप्रोमाजीन, जीन जीन आ रहा है ना सब में, सिमिलर सिमिलर से लग रहे हैं ना सब में। देखिए इसमें भी जीन आ गया, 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 सब में जीन आ गया मेरे हिसाब से इनमें तो। तो फिनोथायाजीन सब में देखिए फिनोथायाजीन रिंग तो सभी में प्रेजेंट है, फिनोथायाजीन रिंग तो सभी में है, ओके। लेकिन जो साइड चेन है वो अगर एलिफैटिक होती है किसमें, क्लोरप्रोमाजीन और ट्राइफ्लूप्रोमाजीन में। अगर साइड चेन में पिपरिडीन रिंग प्रेजेंट है, पाइपरिडीन भी एक तो रिंग ही है, अगर साइड चेन में ये पिपरिडीन रिंग है तो वो कौन कौन से में होती है, वो थायोरिडाजीन और मिसोरिडाजीन में होती है। अगर पिपराजीन साइड चेन में पिपराजीन रिंग है तो वो होती है तीन में, ट्राइफ्लूपिराजीन, फ्लूफिनाजीन, परफिनाजीन में। ओके, तो थोड़ा सा क्लासिफिकेशन है भाई, इसको देखिए याद ही करना है। देखिए आ जाता है क्वेश्चन, मैं ये नहीं कहूंगी कि आप लोग इसको हल्के में लीजिए, क्लासिफिकेशन तो देखिए सारा ही इंपॉर्टेंट है हमारी pharmacology का। तो देखिए इसमें से पूछा हुआ है ये क्लोरप्रोमाजीन वाला तो बहुत बार आया है, और ये ना ये इसमें से पिपराजीन साइड चेन वाला, ये पिपरिडीन वाला, देखिए सारे क्वेश्चन बने हुए हैं तो इंपॉर्टेंट है ये। ओके, तो फिनोथायाजिन वाली कैटेगरी क्लियर होगी। अभी नेक्स्ट आपके थायोजेंथीन्स वाला, ये भी एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ था कि थायोजेंथीन्स कौन सी क्लास में, मतलब किस में आता है, तो ये एंटीसाइकोटिक ड्रग में आता है ना। तो थायोजेंथीन्स में आपको ये थायोथिक्सिन और फ्लूपेंथिक्सोल याद रखना है, ठीक है। थायोथिक्सिन वाला भी एक एग्जाम में पूछा हुआ है। बिटायरोफिनोन तो हेलोपेरिडोल की तो बात ही मत कीजिए, क्योंकि बहुत बार हेलोपेरिडोल का तो बहुत बार आया है। ट्राइफ्लूपेरिडोल, पैनफ्लूरिडोल, सारे डोल आ रहे हैं इनके पीछे। ओके, तो बिटायरोफिनोन डेरिवेटिव है। अदर हेटेरोसाइक्लिक में पिमोजाइड, लोक्सापिन आता है। एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स के नाम तो सारे याद रखने हैं हमने, clozapine, olanzapine, quetiapine, ziprasidone, aripiprazole and risperidone रह गया है ना। ओके, क्लोजापिन, ओलेंजापिन, क्विटियापिन है ना, फिर जिप्रासिडोन, एरिपिप्राजोल एंड रिस्पेरिडोन, तो ये सारे आपके एटिपिकल में आते हैं। Next, which of the following are critical neurotransmitter playing major role in depression. देखिए डिप्रेशन में जो होता है आप लोगों का, एक तो ये एन ए होता है नोराड्रेनालिन, और जो आपका फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन सीरोटोनिन ये कम हो जाता है। बेसिकली तो क्या होता है, ये दोनों न्यूरोट्रांसमीटर जो होते हैं कम होता है डिप्रेशन में, इसीलिए तो हम लोग ऐसी ड्रग देते हैं कि N N five S T reuptake inhibitor दिए जाते हैं ना, क्योंकि इन दोनों का लेवल डिप्रेशन में कम होता है। ओके, तो देखिए एसिटाइलकोलिन दिया है आपको, नोरापिनेफ्रिन, डोपामिन, नहीं नहीं ये हटा दीजिए, मतलब नोरापिनेफ्रिन तो है बट उसके साथ सीरोटोनिन भी तो देखिए, तो ये देखिए ऑप्शन बी में आपको नोरापिनेफ्रिन, सीरोटोनिन, डोपामिन दिया, ये सही हो जाएगा। ओके, बाकी गाबा, डोपामिन ये नहीं होगा, सीरोटोनिन, गाबा, ये सब ऑप्शन बी क्लियर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one of the following local anaesthetic which is amide type. तो देखिए आप लोगों ने एक ट्रिक बनाई थी कि है ना, एस्टर लिंक वाले और अमाइड वाले। तो एस्टर में तो आप लोगों ने कहा था एक आई होगा और अमाइड वालों में दो आई होंगे, है ना। तो अभी देखिए, अभी ट्रिक को यहाँ मत लगाइए, कोकेन, बेंजोकेन, जाइलोकेन, ऑर्थोकेन। तो आप बताइए अमाइड वाला दो आई वाला कौन सा है इसमें, मेरे को तो कोई भी नहीं दिख रहा। कोकेन में भी एक आई है, बेंजोकेन, जाइलोकेन, ऑर्थोकेन। आप देखिए जाइलोकेन जो होता है, जाइलोकेन को ही क्या कहते हैं, लिडोकेन कहते हैं, लिग्नोकेन कहते हैं। अब आपका वो ट्रिक दो आई वाला काम करेगा, है ना। तो इसलिए ना ट्रिक के भरोसे मत रहिएगा, थोड़ा सा अपना भी जो है कंसेप्ट लगाना है, क्योंकि हर चीज़ ट्रिक के ट्रिक से ही याद कर लेंगे। तो देखिए अभी हम लोगों ने ट्रिक याद किया था लेकिन वो यहाँ पर काम नहीं करा, है ना। तो बहुत सारी जगह पे हमारे ट्रिक भी काम नहीं करते, ठीक है। तो अमाइड वाला आपका जाइलोकेन क्लियर है आप लोगों को। तो ये लोकल एनेस्थेटिक्स का क्लासिफिकेशन है, ध्यान रखना है। एस्टर वाले में cocaine, chloroprocaine, procaine, tetracaine, benzocaine, amide वाले में lidocaine, bupivacaine, ropivacaine, mepivacaine, dibucaine, prilocaine. जैसे mu receptors are associated with, है ना, ओपियोइड के रिसेप्टर याद है, कप्पा, म्यू, डेल्टा, है ना। तो कह रहे हैं mu receptors are associated with, तो क्या कराते हैं ये, देखिए एनाल्जेसिया, देखिए जो है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन तो आपके कराते ही हैं लगभग, ठीक है। तो जो म्यू रिसेप्टर्स हैं ये analgesia, euphoria, physical dependence, spinal analgesia, mydriasis, sedation, physical dependence, dysphoria नहीं होगा, यूफोरिया होगा, ठीक है। तो आपका जो है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट नहीं होता, डिप्रेसेंट होता है, ऑप्शन ए ही क्लियर हो जाएगा। Okay, analgesia, euphoria, respiratory depression and physical dependence. Next है which of the following is not a benzodiazepine derivative but act in a similar manner. Benzodiazepine derivative नहीं होता बट उन्हीं के जैसे काम करता है। तो नॉन बेंजोडाइजेपिन हिप्नोटिक याद है कि नहीं आपको, जेड वाली ड्रग आती है, इनको जेड ड्रग भी बोला जाता है क्योंकि सबके नाम जेड से ही शुरू है। Triazolam is benzodiazepine, nitrazepam, alprazolam is benzodiazepine, but zolpidem is non benzodiazepine but acts in similar manner. Okay, तो ये नॉन बेंजोडाइजेपिन हिप्नोटिक्स के नाम तो हमें पता ही है, zolpidem, zopiclone, zaleplon. Okay, next morphine analogue with more than thousand times potency than morphine in similar type of action. तो थाउजेंड टाइम पोटेंट है ये मॉर्फिन से, ब्यूप्रिनॉर्फिन, ट्रामाडोल, पैथिडिन ना होके एटोर्फिन हो जाएगा ऑप्शन डी आप लोगों का। नेक्स्ट है डोपामिन रिसेप्टर एगोनिस्ट, बिल्कुल सिंपल है, कौन सा होगा, रोपिरिनोल, टोल कैपोन, एंटाकैपोन तो कॉम्ट इनहिबिटर थे, selegiline MAO B inhibitor, amantadine dopamine facilitator, बचा क्या रोपिरिनोल, ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिरिनोल, प्रामिपिक्सोल। आपके आते हैं ना डोपामिन रिसेप्टर एगोनिस्ट में, एंटी पार्किंसंस मतलब कि पार्किंसंस डिजीज की ड्रग का क्लासिफिकेशन याद करिए। Next, dash is short acting neuromuscular blocking drug with duration of action between 15 to 20 minutes. Pancuronium, atracurium,
Doxacurium, rapacuronium. This is rapacuronium, option D. Next, which of the following drug is useful in treating trigeminal neuralgia? Trigeminal neuralgia के ट्रीटमेंट के लिए ड्रग बताइए कौन सी दोगे? Phenytoin, carbamazepine, sodium valproate, ethosuximide. Trigeminal neuralgia के लिए ड्रग कार्बामाजिपिन दी जाएगी, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। देखिए carbamazepine is a drug of choice for trigeminal neuralgia. Okay, next question, which of the following agent is inhibitor of aldehyde dehydrogenase inhibitor बता दीजिए। Fomepizole is alcohol dehydrogenase inhibitor, ethanol, disulfiram and naltrexone. Option C, disulfiram is aldehyde dehydrogenase inhibitor. Next है which of the following antidepressant is selective serotonin reuptake inhibitor? तो फिनाल्जीन, डेसिप्रामिन, मैप्रोटिलिन नहीं होगा, ऑप्शन डी फ्लॉक्सिटिन होगा। Next which among the following antipsychotic drug has phenothiazine with aliphatic side chain. देखिए अभी हमने देखा फिनोथायाजीन्स जो आपके एंटीसाइकोटिक ड्रग में फिनोथायाजीन्स में phenothiazines with aliphatic side chain, वही पूछा आपसे। थायोथिक्सेन, हेलोपेरिडोल तो ब्यूटारोफिनोन में चला गया, थायोरिडाजीन दिया है क्लोरप्रोमाजीन, तो एलिफेटिक साइड चेन में क्लोरप्रोमाजीन आप लोगों ने पढ़ा था ना, तो ऑप्शन फोर आप लोगों को क्लियर हो गया है ना। तो ये देखिए एलिफेटिक में आपने पढ़े थे क्लोरप्रोमाजीन, ट्राईफ्लूप्रोमाजीन, पिपरिडीन में आपने थायोरिडाजिन, मिसोरिडाजिन, और पिपराजीन में trifluoperazine, fluphenazine, perphenazine. Next which of the following anti epileptic drug is used in bipolar disorders में यूज करेंगे इसको, माइग्रेन की प्रोफाइलैक्सिस में। विगाबेट्रिन, फेनिटोइन, वाल्प्रोएट, रुफिनामाइड, तो ये वाल्प्रोएट को यूज करेंगे। या एपिलेप्सी में तो यूज होता ही है, साथ में बाइपोलर डिसऑर्डर्स और माइग्रेन की प्रोफाइलैक्सिस में भी यूज किया जाएगा। हमारा नेक्स्ट है inorganic ion which is used prophylactical in bipolar disorders में, बाइपोलर डिप्रेशन में आपका लिथियम यूज होता है ना, लिथियम का साल्ट कौन सा है, लिथियम कार्बोनेट। ओके, तो आपको तो आयन पूछा तो आपका लिथियम हो जाएगा। मतलब D tubocurarine produce skeletal muscle relaxation कराता है डी ट्यूबोक्यूरारिन बाय किसको इनहिबिट करके, nicotinic receptors in neuromuscular junction, ganglionic nicotinic receptors, alpha adrenergic receptors, muscarinic receptors, तो करेगा nicotinic receptors in neuromuscular junction, option A हो जाएगा। नेक्स्ट है skeletal muscle relaxants causing significant release of histamine को रिलीज कराता है, तो ये हमारा यही कराता है, डी ट्यूबोक्यूरारिन ही कराता है। नेक्स्ट है lorazepam is dash potent and dash acting than diazepam, तो लोराजिपाम ज़्यादा पोटेंट है ना, मोर पोटेंट होता है एंड मोर वाला जो है लेस वाला काट दीजिए, एंड स्लोअर एक्टिंग होता है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, more potent and slower acting than diazepam. Next ethanol is an antidote for poisoning of, तो इथेनॉल एंटीडोट है किसकी पॉइजनिंग के लिए, तो इथेनॉल एंटीडोट होता है मिथेनॉल की पॉइजनिंग के लिए, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है principal action of monoamine oxidase inhibitor, MAO inhibitor का प्रिंसिपल एक्शन क्या होता है, तो ये क्या करते हैं मोनोअमीन ऑक्सीडेज एंजाइम को इनिबिट करा देंगे, तो मोनोअमीन ऑक्सीडेज एंजाइम को इनिबिट करा के क्या करेंगे, इंक्रीज करते हैं store of noradrenaline and five hydroxy tryptamine का। ओके, नेक्स्ट है fill in the blank and choose the correct option. Imipramine is a dash derivative which is used as dash agent. तो इमिप्रामिन किस में पढ़ा था हमने? एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग में पढ़ा था, तो ट्रांसकुलाइजर वाला ऑप्शन तो काट ही दीजिए पहले। तो फिनोथायाजीन्स ट्रांसकुलाइजर में, फिनोथायाजीन्स में वैसे भी नहीं आया था। एंटी डिप्रेसेंट्स काट, एंटी डिप्रेसेंट तो होगा ही, आ, जो है हैलुसिनोजेंस वाला काट दीजिए, है ना। तो ये जो है ना तो ये हेलुसिनोजेनिक है, ट्रांसकुलाइजिंग वाला ऑप्शन काट दीजिए। एंटी डिप्रेसेंट होता है, आप दो ऑप्शंस पे आ गए हो आप लोग। तो इमिप्रामिन बेंजोडाइजेपिन डेरिवेटिव होता है क्या? बेंजोडाइजेपिन्स में कहाँ पड़ा है? तो ये भी काट दो, ऑप्शन निकल के आ गया, डाईबेंजएजिपिन होता है, या एंटी डिप्रेसेंट होता है। तो भाई देखो इमिप्रामिन का स्ट्रक्चर भी आप लोग देख लेना, क्योंकि ना कुछ कुछ ड्रग्स का स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें डाईबेंजएजिपिन होता है, या एंटी डिप्रेसेंट्स में आता है। नेक्स्ट इसमें देख लीजिए आप, मैंने इसमें लिया अभी हुआ स्ट्रक्चर इमिप्रामिन का ये ये ओके। तो देखिए डाई बेंज एजिपिन, एजिपिन मतलब ये एज अ वर्ड नाइट्रोजन के लिए आपको पता ही है, ठीक है। तो ये आपका इमिप्रामिन का स्ट्रक्चर है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, dash is an opioid that does not enter brain. Opioid जो ब्रेन में एंटर नहीं करता and therefore lack analgesic activity but it is used to control diarrhoea को कंट्रोल करने के लिए होता है। तो देख लीजिए आपका लोपिरामाइड होता है ये, okay. Next drug of choice for treatment of malignant hyperthermia. तो मैंने आपको बताया था मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया कौन सी ड्रग कराती है, हैलोथेन कराती है। ट्रीटमेंट के लिए ड्रग भी बताई थी, ऑप्शन थ्री डेंट्रोलिन है ना। नेक्स्ट है मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया का लिखा हुआ है, disease that cause fast rise in body temperature and severe muscle contraction when someone receive general anaesthesia with one of more of the following drug, halothane, isoflurane, succinylcholine. Next all of the following benzodiazepines are biotransform to active metabol active product except, ठीक है। तो सारे के सारे बेंजोडाइजेपिन के एक्टिव प्रोडक्ट बनेंगे एक को छोड़ के, डायजेपाम, एल्प्राजोलाम, लोराजिपाम, प्राजिपाम। तो किसका नहीं बनेगा? लोराजिपाम का नहीं बनेगा, बाकी तीनों का बनेगा, ओके, एक्टिव मेटाबोलाइट है। Benzodiazepine that are not biotransform to active metabolite, इसमें क्लोनाजिपाम नहीं होता, मतलब इसका एक्टिव मेटाबोलाइट नहीं बनता। Estazolam, lorazepam, nitrazepam, oxazepam, temazepam, triazolam. Next which of the following benzodiazepine is used as both anxiolytic भी है ये और ये एंटीडिप्रेसेंट भी है, एल्प्राजोलाम, डायजेपाम, मिडाजोलाम या क्लोरडाइजेपोक्साइड। तो ऑप्शन फोर हो जाएगा chlordiazepoxide. Next which drug obey zero order kinetics के लिए आपका देखिए अल्कोहल, एम्पिसिलिन, एटिनोलोल, एड्रेनलिन दिया है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा alcohol, okay. Next what happen when phenytoin is given with TCA. Phenytoin जो आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है ना, तो इसको टीसीए ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स के साथ में देंगे तो क्या होगा? तो देखिए जो आपकी टॉक्सिसिटी जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है, किसकी? टीसीएस की। Increase toxicity of TCAs tricyclic anti depressant. देखिए phenytoin, phenyl butazone, aspirin, CPZ, chlorpromazine है, ये ये कह रहे हैं डिस्प्लेस करा देता है टीसीएस को प्रोटीन बाइंडिंग साइट से, जिसकी कि टीसीएस की टॉक्सिसिटी हो जाती है। नेक्स्ट एक्टिव मेटाबोलाइट बताना डायजेपाम का, नाइट्राजिपाम तो होगा नहीं, नो डायजेपाम, डिसमिथाइल फ्लूराजिपाम भी नहीं होगा, नो डायजेपाम हो जाएगा ऑप्शन बी, ओके।
नेक्स्ट है लीवर माइक्रोसोमल एंजाइम्स इंड्यूसर आप लोगों से पूछा है स्टिमुलेटेड बाय, तो एंजाइम इंड्यूसर में देखिए सिमेटिडिन तो इनहिबिटर है, तो आपका ये फिनोबार्बिटोन जो है एंजाइम इंड्यूसर में आता है, फेनिटोइन भी इंड्यूसर है, है ना। नेक्स्ट है which of the following agent selectively inhibit serotonin, selective serotonin reuptake inhibitor में फ्लॉक्सिटिन, फ्लॉक्सामिन, सर्ट्रालिन हम लोगों ने पढ़े थे, ऑप्शन सी हो जाएगा फ्लॉक्सिटिन। ओके, तो ये हो गए हमारे सीएनएस की ड्रग के क्वेश्चन। अब एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग देने वाले हैं कमेंट बॉक्स में, एंटी कन्वल्सेंट, एक्सपेक्टोरेंट, एनालेप्टिक या हालुसिनोजेंस, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना है।
Example of.
इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.